हेलो बच्चों, मेरा नाम है अभिनव पाठक और मैं लेकर आया हूं आपके पास क्लास 12th का अगला वन शॉट जिसका नाम है त्रिविमीय ज्यामिति। तो आज हम लोग थ्री का जो वन शॉट है एक ही लेक्चर में पूरे चैप्टर का रिवीजन करने वाले हैं। बहुत इंपॉर्टेंट चैप्टर है जो हमने पिछला दसवां वन शॉट कंप्लीट किया, मतलब टेंथ चैप्टर का जो वेक्टर का और थ्री का, दोनों चैप्टर से काफी क्वेश्चंस हमारे पास एग्जाम में आते हैं। सबसे बड़ी बात अगर हम बताएं तो थ्री से लॉन्ग क्वेश्चन बनने के चांसेस बहुत ज्यादा हैं, मतलब थ्री से लॉन्ग क्वेश्चन तो आएगा ही आएगा, ठीक है, लॉन्ग भी आता है और शॉर्ट भी आता है। तो वेक्टर और थ्री दोनों एक दूसरे से इंटरकनेक्टेड टॉपिक है। वेक्टर का वन शॉट हम पिछले बार देख चुके हैं, तो सभी लोग वेक्टर का वन शॉट एक बार देख कर ही थ्री का वन शॉट देखना तो ज्यादा अच्छे से कनेक्ट कर पाओगे। जिसने भी वेक्टर का वन शॉट अगर नहीं देखा है तो पहले वेक्टर का देखे, सदिश का, फिर उसके बाद इस वन शॉट को देखेगा ना तो उसे ज्यादा क्लियरिटी मिलेगा और अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो हम लोग स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। त्रिविमीय ज्यामिति का परिचय इलेवंथ में भी रहता था, बट इलेवंथ से ये एकदम अलग टॉपिक है, ये वेक्टर के पदों में हम ज्यादा पढ़ेंगे, इसको वेक्टर से कनेक्ट करके ज्यादा ले जाएंगे। तो वेक्टर वाला वन शॉट देख लेना, उससे ये चैप्टर पूरा कनेक्ट हो जाएगा, ठीक है। तो हम स्टार्ट करते हैं बिना किसी देरी के। तो सबसे पहले अगर हम बात करें क्या क्या पढ़ने वाले हैं इस चैप्टर में, तो सबसे पहला टॉपिक है रेखा के दिक अनुपात और दिक कोज्याएं। हमने पिछले दसवें चैप्टर में क्या पढ़ा था, सदिश के दिक अनुपात और दिक कोज्याएं पढ़ी थी। यहां पर हम रेखा के दिक अनुपात और दिक कोज्याओं की बात करेंगे। पहली एक्सरसाइज में हमारे पास यही दिया गया है, जो हमारे पास 11.1 है, ठीक, ये हमारे पास दिया गया है। 11.2 में हमें अंतरिक्ष में रेखा का समीकरण, अंतरिक्ष से टॉपिक से नहीं डरना कि अंतरिक्ष में मतलब क्या है। अंतरिक्ष में मतलब यह है कि त्रिविमीय ज्यामिति में मतलब कहीं भी एक ऐसी ये रेखा है, मान लो ये एक रेखा है, इस रेखा का समीकरण वो एकदम थ्री डायमेंशनल में है, एक्स वाई जेड एक्सिस में अगर दी गई है तो उस समय रेखा का समीकरण उसका क्या होगा वो हम यहां से निकालेंगे। दो रेखाओं के मध्य कोण निकालेंगे और दो रेखाओं के मध्य दूरी निकालेंगे। ये हमारे पास 11.2 पूरी दी गई है। 11.2 इंपॉर्टेंट एक्सरसाइज है और थोड़ी सी बड़ी एक्सरसाइज है, 11.2 में दिया गया है। अब हमारे पास सबसे इंपॉर्टेंट बात हम बताएं, सबसे जो अच्छी बात यह है आप लोगों के लिए, पहले इसमें टॉपिक एक और रहता था, 11.3 भी रहती थी और शायद 4 भी रहती थी, जहां पर समतल के समीकरण की बात होती थी, समतल की बात होती थी। 3 और 4 दो एक्सरसाइज और रहती थी। अब 3 और 4 हटा दी गई, मतलब समतल वाला पार्ट हटा दिया गया है, केवल हमें रेखा के बारे में पढ़ना है। समतल से लॉन्ग क्वेश्चन आता था, अब चांस ये हो गया कि समतल है नहीं तो समतल सिलेबस से बनेगा नहीं। अब सिलेबस हो गया है हमारे पास कम, लेकिन उतने ही नंबर के क्वेश्चन पूछे जाने, इसलिए 11.2 एक्सरसाइज जो पहले इंपॉर्टेंट होती थी अब ये मोस्ट इंपॉर्टेंट हो गई है। तो इस एक्सरसाइज से सबसे ज्यादा क्वेश्चन बनने के चांसेस हैं। तो इसका हम डिटेल में एक एक करके सारे क्वेश्चन, सारे डिफरेंट टाइप के क्वेश्चन हम आपको वन शॉट में लगवा देंगे, परेशान होने की जरूरत नहीं है। मैं यहां पर क्या करूंगा कि मैं जो भी क्वेश्चन है उससे पहले उसके कॉन्सेप्ट, फिर उसके बाद हम लोग क्वेश्चंस की डायरेक्ट प्रैक्टिस करते रहेंगे, ज्यादा से ज्यादा क्वेश्चंस लगाएंगे ताकि अच्छे से हमारा चैप्टर रिवाइज हो जाए। तो बिना किसी देरी के हम लोग स्टार्ट कर रहे हैं अपना ये चैप्टर, जिसमें पहला टॉपिक जो हमारे पास दिया गया है रेखा के दिक अनुपात और दिक कोसाइन। तो उससे पहले हम पहले टेंथ चैप्टर पे छोटी सी बात कर लेते हैं। हमने इससे पहले टेंथ में पढ़ा था, टेंथ वाले चैप्टर में कि सदिश के दिक कोसाइन और दिक अनुपात कैसे निकालते हैं, तो उसकी बात हमने पहले करी हुई है। तो पहले सदिश की थोड़ी सी बात करते हैं, फिर हम रेखा के दिक अनुपात देखेंगे, क्योंकि उसी की तरह एकदम हमारे पास रेखा के दिक अनुपात और दिक कोसाइन दिए गए।
अब अगर हमें किसी सदिश का दिक अनुपात या दिक कोसाइन निकालना था तो हम क्या करते थे, मान लो हमारे पास त्रिविमीय ज्यामिति की बात है, हमारे पास तीन एक्सेस है, ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है और ये जेड अक्ष है, ठीक। थोड़ा थोड़ा स्पीड में ही चलेंगे, पिछला टॉपिक है, अब ध्यान से एकदम बैठ जाओ बस, ठीक है। बिल्कुल भी चैट करने की जरूरत नहीं, क्योंकि मैं रिप्लाई वैसे भी नहीं करता हूँ, रिकॉर्डेड चलता है ये, और अगर मैं रिप्लाई करने हो तो आधा एक घंटा एक्स्ट्रा ही हो जाएगा। तो बस प्रोडक्टिव चीजें चलेंगी, सिंपल इंपॉर्टेंट चीजें ही चलेंगी, जो क्वेश्चन होंगे उससे इंपॉर्टेंट हो गए। बस आप मन से पूरा चैप्टर एक बार रिवाइज कर लो, पूरा चैप्टर पूरा लेक्चर एक बार देख लो, पूरा चैप्टर आपका रिवाइज हो जाएगा। मैं स्टार्ट कर रहा हूँ, ठीक है, ध्यान से सुनेंगे सब लोग। हमारे पास एक्स वाई जेड तीन एक्सिस है, यहाँ पर एक हमारे पास कोई बिंदु था मान लिया, ठीक, इस बिंदु के निर्देशांक कुछ भी मान लो, A comma B comma C है मान लिया, ठीक, कुछ भी हमारे पास हो सकते हैं, हमने मान लिया A comma B comma C है। ये हमारे पास मूल बिंदु ओ है, तो इस बिंदु का, इस बिंदु को अगर हम पी मान लें, तो इस बिंदु का अगर हम स्थिति सदिश लिखते थे तो स्थिति सदिश क्या लिखते थे, इसको हम लिखते थे OP vector equal to A I cap plus B J cap plus का सी के कैप, यही तो लिखते थे। आप क्या करते थे, जो बिंदु दिए जाते थे उन बिंदुओं में आई जे के ले कैप लगा लेते थे, उसको हमने स्थिति सदिश के रूप में कन्वर्ट कर लेते थे मूल बिंदु के सापेक्ष, ठीक है। अब यहां से अगर हमें इसका मापांक लिखना है तो मापांक आप क्या लिखते थे, ये हमारे पास होता था अंडर रूट के अंदर sir A square plus B square plus का सी स्क्वायर। अब बात करते हैं दिक अनुपात या दिक कोसाइन की। दिक अनुपात तो बहुत आसान होते थे, आप इनके दिक अनुपात कैसे लिखते थे, जब आपको कोई वेक्टर पता होता था तो उसके दिक अनुपात आप डायरेक्टली लिख लेते थे कि सर दिक अनुपात जो ये गुणांक होते हैं ये A comma B comma C, यही क्या होते हैं, ये सिंपल दिक अनुपात होते हैं। आई जे के के जो गुणांक होते हैं वो डायरेक्टली दिक अनुपात होते हैं। अभी हम सदिश की बात कर रहे हैं, अभी त्रिविमीय ज्यामिति पे नहीं पहुंचे हैं, अभी हम सदिश की बात कर रहे हैं, इसके दिक अनुपात A comma B comma C होते हैं। अब दिक कोसाइन सर लिखते थे तो हम सीधी सी बात ये करते थे सर कि यक्स अक्ष के साथ जो इसका कोण होता है उसे हम अल्फा से, जो वाई अक्ष के साथ कोण होता है उसको हम बीटा से, और जो जेड अक्ष के साथ ये कोण बनाती है, जो जेड अक्ष के साथ ये सदिश का जो कोण बनता है उसको हम गामा से दर्शाते थे। तो अल्फा बीटा गामा के जब हम क्या करते थे, कॉस ले लेते थे कि cos alpha cos beta cos alpha cos beta और कॉस गामा, इन्हीं को हम क्या बोलते थे सर, इन्हीं को हम बोलते थे दिक कोसाइन या दिक कोज्याएं भी बोलते हैं, दिक कोसाइन या दिक कोज्याएं, ठीक, दोनों बातों का मतलब एक है। कोसाइन मतलब कि कॉस का फुल फॉर्म है, तो cos alpha cos beta cos gamma को हम दिक कोसाइन बोलते थे। ये हम किसी अभी सदिश की बात कर रहे हैं, ये एक ओपी वेक्टर लिया है, अभी हमने सदिश के बारे में बात करी, इन्हें हम दिक कोसाइन बोलते थे। कॉस अल्फा को तुम अगर कोई सदिश दिया होता था, ये तो मान लो तुम्हें कोण पता है तो डायरेक्ट तुम कोण रख देते थे अल्फा बीटा गामा। अगर तुम्हें कोण नहीं दिया गया है, तुम्हें सिंपल सदिश ज्ञात है, तो तुम क्या करते थे, इसको एल मानते थे, इसको एम लिखते थे, इसको हम एन लिखते थे। एल बराबर क्या होता है सर, एल बराबर होता है जो हमारे पास सदिश होता है, दिक अनुपात होता है, और बटे में मॉड ऑफ ओपी।
ऐसे m बराबर फार्मूला, मतलब संबंध क्या होता है दिक अनुपात और दिक कोसाइन में, तो L बराबर A बटे मॉड ऑफ ओपी। अगर हमें दिक कोसाइन निकालनी है, दिक अनुपात हमें पता है, उसका मतलब सिंपल सा एक सदिश पता है, इस सदिश पता है तो दिक अनुपात पता है, दिक अनुपात पता है तो इस सदिश का तुम्हें मापांक पता है, तो आराम से A बटे मॉड ऑफ ओपी लिख लेते थे। ऐसे m बराबर होता था B बटे मॉड ऑफ ओपी और n बराबर होता था C बटे मॉड ऑफ ओपी वेक्टर। ये सब बातें हम लोग पहले ही कर चुके हैं, जो कि हमने सदिश में बात करी थी दसवें चैप्टर में। टेंथ चैप्टर जो हमारे पास था सदिश, सदिश बीजगणित जो चैप्टर था उसमें ये सब हम बातें कर चुके हैं। अब हमें बात करनी है यहां पर रेखा के दिक अनुपात व दिक कोसाइन की। ये बात सबको क्लियर है, बेसिक बेसिक सी जो बातें ये हमने किसी सदिश के दिक अनुपात और दिक कोसाइन आपको निकाल के दिखा दी। अब हम चलते हैं अपने एक्चुअल टॉपिक पे, जहां से अपनी 12th की ये जो इलेवंथ प्रश्नावली है ये स्टार्ट होती है। वहां पे पहला टॉपिक है रेखा के दिक अनुपात व दिक कोसाइन। रेखा के दिक अनुपात और सदिश के दिक अनुपात में बेसिक अंतर यहां पर क्या होगा, सबसे पहले समझो। रेखा और सदिश में पहले अंतर समझ लें, उसके बाद चलते हैं। सदिश जैसे हमने बनाया एक, ये सदिश है और एक हमने रेखा बना दी, ये रेखा है। दोनों में अंतर क्या है? बेसिक अंतर यह है कि रेखा जो होती है, जो सदिश होता है हमारे पास, वो सदिश एक प्रकार से एक रेखा खंड होता है। क्या होता है? ये एक प्रकार का रेखा खंड होता है। रेखा खंड क्यों होता है? क्योंकि इसके दोनों ये O और P बिंदु फिक्स होते हैं, मतलब इसकी लंबाई, इसका परिमाण हम लोग लिखते हैं ना, मॉड ऑफ ओपी जो ये लिखते हैं, इसका मतलब क्या होता है? इस सदिश की लंबाई। मॉड ऑफ ओपी का मतलब क्या है? उस सदिश का परिमाण कितना है, उसकी लंबाई कितनी, परिमाण का मतलब उसकी लंबाई। तो यहां पर हम इसका परिमाण ज्ञात कर सकते हैं, मतलब कि किसी सदिश का अगर हम देखें तो परिमाण हम निकाल सकते हैं, क्योंकि हमारे पास पता है ये एक रेखा खंड की भांति कार्य करता है। जबकि किसी रेखा पर आप बात करोगे तो इस रेखा पर अनंत बिंदु होते हैं। ये जैसे P बिंदु है, मान लो यहां पर Q बिंदु है, यहां पर R बिंदु है, यहां पर S है, T है, P है, कुछ भी हो सकता है हमारे पास, कितने भी प्रकार के हमारे पास बिंदु हो सकते हैं। अगर हम बात करें तो इस रेखा पर अनंत बिंदु स्थित होते हैं। तो रेखा खंड में और रेखा में यही अंतर है कि इसको हम अनंत तक बढ़ा सकते हैं, इसको इस साइड कहीं भी बढ़ा दो, इसको भी इस साइड कहीं बढ़ा दो, लेकिन सदिश की जो लंबाई होती है वो फिक्स होती है। ये बेसिक सा अंतर है, पहले इतनी बात हम समझते हैं। अब हम चलते हैं रेखा के दिक अनुपात और दिक कोसाइन के बारे में। ये बेसिक अंतर है रेखा और सदिश में। मान लो हमारे पास फिर से हमने बनाया कि हमारे पास ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष थी और ये जेड अक्ष है, ठीक है, ये एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, ये जेड अक्ष है। इस पर एक रेखा है। अब हमने कोई रेखा ले ली, ठीक, ये हमारे पास मान लिया कि कोई रेखा है, कहीं भी हो सकती है, रैंडमली वो रेखा कहीं भी हो सकती है। अभी हमने मान लिया कि एक्स अक्ष, वाई अक्ष, जेड अक्ष पर हमारे पास कोई रेखा है। ये जेड अक्ष आपको पता होगा कि बाहर की ओर होती है, मतलब कि ये रेखा जो एक प्रकार से यहाँ पर है बाहर की ओर, ऐसी कुछ रेखा है, ऐसे कुछ समझ लो। तो यहाँ पर एक ये रेखा है।
अब अगर हम बात करें, पहले हम क्या करते हैं, पहले आपको हम दिक अनुपात के बारे में बताते हैं। दिक अनुपात जल्दी समझ में आ जाएगा, बेसिक सी बात है, दिक अनुपात बहुत अच्छे समझ में आ जाएगा तुरंत। देखो दिक अनुपात में क्या होता है, दिक अनुपात क्या होता है, दिक अनुपात वो होता है जैसे सदिश में दिक अनुपात क्या होते हैं सर, जो जो वेक्टर होता है उसी के जो गुणांक होते हैं उन्हीं को हम दिक अनुपात बोलते हैं। जो ए बी सी होते हैं, आई जे के के साथ जो गुणांक होते हैं उन्हीं को दिक अनुपात बोलते हैं। यहां पर जैसे कोई रेखा होगी, यहां पर मैं एक रेखा अलग से बना के दिखाता हूं, ये रेखा है। अब इस रेखा पर तुम्हें पता है कि अनंत बिंदु उपस्थित होंगे, रेखा पर तो अनंत बिंदु उपस्थित होते हैं। इन रेखा पर अगर हम कोई भी दो बिंदु ले लें, मान लें हमने ये दो बिंदु ले लिए, ये बिंदु P है, ये बिंदु Q है, ठीक, ये बिंदु हमारे पास P था और ये बिंदु Q था। P बिंदु के अगर हम निर्देशांक लिख लें, मान लो x1, y1, z1, Q बिंदु के निर्देशांक लिख लें x2, y2, z2, ठीक, कोई दिक्कत नहीं। तो इस रेखा के दिक अनुपात अगर आप देखोगे तो रेखा के दिक अनुपात हम यहां से लिख सकते हैं, क्या लिखोगे, रेखा के दिक अनुपात। बात समझो, यहां पर हम बताना क्या चाह रहे हैं। जैसे सदिश में आपको पता है कि एक यहां पर दूरी फिक्स थी, ये बिंदु था, एक ये बिंदु था, तो अगर जीरो से इसको घटाते हैं तो simple A minus zero, B minus zero, C minus zero, तो अभी ए बी सी इसके क्या आ गए, दिक अनुपात आ गए थे सीधे। लेकिन यहां पर सिनेरियो क्या है, यहां पर दिक्कत ये, जैसे पी और क्यू बिंदु लिया है, ऐसे बिंदु यहां पर ऐसा भी तो हो सकता है कि सर एक बिंदु हमने यहां पर मान लो ये आर ले लिया, एक बिंदु यहां पर ये हमने एस ले लिया। अब आर बिंदु में भी कोई निर्देशांक होंगे, एस बिंदु में भी कोई निर्देशांक होंगे। ऐसे मान लो हम यहां पर टी ले लें और यहां पर एल ले लें, तो ऐसे अनंत बिंदु उपस्थित होंगे। तो रेखा पर अनंत बिंदु उपस्थित होने के कारण इस पे दिक अनुपात जो होते हैं वो कितने होते हैं, अनंत होते हैं। सीधी सी बात ये समझो, क्योंकि इस इस रेखा पर हम अनंत सदिश बना सकते हैं। सीधी सी बात ये समझो, क्योंकि इस रेखा पर अनंत बिंदु होंगे और किन्हीं भी दो बिंदुओं को मिलाकर हम एक सदिश बना लेंगे, तो इस रेखा पर जब अनंत बिंदु हैं तो अनंत सदिश होंगे, और अनंत सदिश होंगे तो उसके अनंत दिक अनुपात होंगे, क्योंकि दिक अनुपात क्या होते हैं, उन सदिशों के जो आई जे के के गुणांक होते हैं। दिक अनुपात क्या होते हैं, उन सदिशों के जो ए बी सी ये गुणांक हैं आई जे के के, वही दिक अनुपात होते हैं। अब यहां पर जैसे हमने एक ये बिंदु ले लिया तो इसके इसके बिंदु के निर्देशांक कुछ और होंगे, मान लो टू कॉमा फोर कॉमा फाइव है, यहाँ पे आर बिंदु इसके कौन होंगे थ्री फाइव सिक्स, मान लो ऐसे अनंत बिंदु होंगे यार। इन दोनों बिंदुओं को मिलाएंगे उसके दिक अनुपात अलग आएंगे, इन दोनों को मिलाएंगे उसके दिक अनुपात अलग आएंगे। तो रेखा के दिक अनुपात जो होंगे वो हमारे पास जो पी क्यू सदिश है, मान लो ये पी क्यू सदिश है, पी क्यू सदिश के पी क्यू सदिश के दिक अनुपात, जो रेखा के दिक अनुपात होंगे वो पी क्यू सदिश के दिक अनुपात के भी बराबर होंगे। जो रेखा के दिक अनुपात होंगे, यहां पे हम क्या समझाना चाह रहे हैं बात समझो, रेखा के जो दिक अनुपात होंगे वो एक अलग कोई बिंदु ले लो, ये पी क्यू लिया था, अब आर एस ले लो, तो आर एस के दिक अनुपात के भी बराबर होंगे।
कहने का मतलब यह है कि किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं वो अनंत दिक अनुपात होते हैं। ऐसे रेखा के दिक अनुपात हम टी आर के दिक अनुपात के बराबर होंगे। रेखा के दिक, क्योंकि ये बिंदु जो है, ये ए बी सी डी जो हमने ये बिंदु लिए हैं, ये P Q T R S जो हमने ये बिंदु लिए हैं, ये इसी रेखा पर ही तो उपस्थित है। तो किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं वो कितने होते हैं, अनंत होते हैं। सीधी सी बात समझ लो, ठीक। ये आपस में बराबर नहीं होंगे। देखो पी क्यू का दिक अनुपात आर एस के दिक अनुपात से अलग होगा, क्योंकि ये दोनों बिंदु अलग अलग होंगे। दो बिंदु अलग होंगे तो उनके दिक अनुपात अलग अलग आएंगे। लेकिन ये बात हमें याद रखनी है, किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं वो अनंत होते हैं, क्योंकि इस रेखा पर अनंत बिंदु उपस्थित होते हैं और उन अनंत बिंदुओं से अनंत सदिश बनाए जा सकते हैं, इसलिए किसी रेखा का दिक अनुपात जो होते हैं वो अनंत होते हैं। सीधी सी बात ये। तो क्या होंगे, किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं, मैं यहां पे लिख देता हूं, इसको मैं हटा देता हूं, बस समझाने के लिए था आपके लिए। किसी रेखा के दिक अनुपात कितने होते हैं सर, रेखा के दिक अनुपात तो अनंत होते हैं। कितने होते हैं, अनंत। इनमें से एक मैं मान लो, एक अगर आप बेसिक के लिए लेना चाहो तो आपको पता है कि कोई ये रेखा है, इस रेखा पर कोई दो बिंदु उपस्थित है हमारे पास, ये बिंदु P था, ये बिंदु Q था। P बिंदु के निर्देशांक हमने लिखे x one comma y one comma z one, x two comma y two comma z two. अगर तुम्हें इसके दिक अनुपात चाहिए तो आप आराम से लिख सकते हो, होंगे अनंत, बट आप जो निकालने को बोल दे, कोई बिंदु दे दे कि इस रेखा पर ये दो बिंदु हैं, इसके दिक अनुपात बताओ, तो वो दो बिंदुओं के तुम आराम से निकाल सकते हो। वो क्या हो जाएगा, x two minus x one, ठीक, comma y two minus y one comma z two minus z one. तो किसी रेखा के जो दिक अनुपात होते हैं वो अनंत होते हैं, बट हम कोई बिंदु दिए गए हैं दो बिंदु, तो उन दो बिंदुओं के हम दिक अनुपात आराम से लिख सकते हैं, x two minus x one, ऐसे ही y two minus y one और z two minus z one. अब बात करते हैं दिक कोसाइन की, ठीक है। वैसे मैंने ये डिटेल में सब पढ़ाया हुआ है, क्वेश्चन में ऐसा कुछ ज्यादा खास यूज नहीं आएगा, मैं डायरेक्ट क्वेश्चन कराने लगूं, क्वेश्चन करा दूंगा, मैं चाहता हूं कि सारी चीजें कवर हो जाए, इसलिए मैं थोड़ा कॉन्सेप्ट भी बता रहा हूं। बाकी ये मैंने डिटेल लेक्चर जहां पे कराया वो डिटेल लेक्चर में सब कुछ बताया हुआ है, ठीक है। अब यहां पर बात चलें, अब देखो हम दिक कोसाइन की बात कर लें, आपको पता है एक्स अक्ष के साथ जो कोण बनाता है वो हमारे पास क्या होता है, अल्फा होता है। यहां पर समस्या क्या होती है, यहां पर जो जैसे दिक कोसाइन वहां पर कितने आए थे, सिंपल, जैसे यहां पर किसी सदिश के दिक अनुपात कितना था, एक था केवल, कि ए बी सी केवल एक ही दिक अनुपात थे। यहां पर हमें पता चला कि अनंत दिक अनुपात है। ऐसे किसी सदिश के जो दिक कोसाइन थी वो भी एक ही थी, एल एम एन, केवल एक थे, मतलब अलग अलग प्रकार के तो नहीं थे, सिंपल एक प्रकार के थे, दिक अनुपात भी एक प्रकार के थे। यहां पर दिक अनुपात अनंत है। ऐसे ही यहां पर दिक कोसाइन जो होती है वो हमारे पास कितनी होती है, यहां पर दिक कोसाइन दो होती है, दो प्रकार की होती है। दो प्रकार की क्यों होती है अभी बस समझ में आ जाएगा। जैसे हमने वहां पर पहली प्रकार की क्या होती है, ये होती है कॉस अल्फा, जैसे जो एक्स अक्ष के साथ कोण बना अल्फा, ऐसे ही वाई अक्ष के साथ ये सदिश कोण बनाएगा उसे कॉस बीटा बोलते हैं, आपको पता है।
ऐसे ही इसको हम जो जेड अक्ष के साथ कोण बनता है उसे कॉस गामा बोलते हैं। इसके अलावा दूसरी जो हमारे पास होती है दिक् कोज्याएं, वो या हम इनको माइनस चिन्ह के साथ लिखते हैं, minus cos alpha, minus cos beta या माइनस का कॉस गामा। ये माइनस कहां से आता है, ये छोटा सा मैं बता देता हूं कि कैसे माइनस ये आ जाता है। इसमें दो प्रकार की क्यों हो जाती है, क्योंकि सदिश में क्या था समझो, दोनों मैंने इसी वजह से सदिश को समझाया ताकि दोनों में अंतर स्पष्ट कर सको। सदिश में क्या था, इसकी इसकी लंबाई फिक्स थी, तो यक्स अक्ष के साथ जो झुकाव था वो केवल अल्फा था, इसके पीछे ये नहीं गया था, ये सदिश इतना ही था, इससे पीछे तो नहीं गया था। यहां पर क्या है, ये यहां तक तो आया यक्स अक्ष के साथ अल्फा, लेकिन ये नीचे भी गया है, नीचे गया है तो सर ये अगर पूरा अगर हम देखें तो पूरा कोण 180 डिग्री है, कितना है 180 डिग्री, पूरा 180 है ना पूरी लाइन जो है। तो अगर हमें ये कोण लिखना हो तो क्या होगा, ये 180 है, ये अल्फा है, तो ये कितना हो जाएगा 180 माइनस अल्फा हो जाएगा, ये व्हाइट वाला ये 180 अंश माइनस अल्फा हो जाएगा, क्योंकि दिक् कोसाइन की परिभाषा यही है कि यक्स अक्ष के साथ जो झुकाव होता है उस सदिश का, तो एक्स अक्ष के साथ झुकाव ये भी है और एक्स अक्ष के साथ झुकाव ये भी है, क्योंकि रेखा ये भी इधर भी है, ऊपर भी है और नीचे भी है, तो ये भी एक्स अक्ष के साथ इस सदिश का झुकाव है और ये भी झुकाव है। तो अगर ये दोनों झुकाव है तो दोनों हमारे पास काय में आएंगे, दोनों हमारे पास दिक् कोसाइन में आएंगे। तो ये भी हमारे पास अल्फा है, ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा कॉस अल्फा, और ये हो जाएगा कॉस 180 माइनस अल्फा, इसलिए कॉस 180 माइनस अल्फा माइनस का कॉस अल्फा हो जाता है। सेम ऐसे वाई एक्स के साथ कॉस बीटा और minus cos beta, Z X के साथ कॉस गामा और माइनस के कॉस गामा आता है। इसलिए क्या होता है, इसलिए सिंपल यहां पर क्या होते हैं कि जो हमारे पास दिक् कोसाइन आती है वो दो आती है, cos alpha cos beta cos gamma, minus cos alpha minus cos beta minus cos gamma, क्योंकि एक्स अक्ष के साथ हम झुकाव लेते हैं। यहां पर सर एक्स अक्ष के झुकाव दो प्रकार के प्राप्त होते हैं, क्योंकि ये अल्फा है तो 180 माइनस अल्फा इधर से भी लिख सकते हैं, और ये इस वजह से 180 अंश माइनस अल्फा की वजह से माइनस कॉस अल्फा हो जाता है। बस इस वजह से ये नेगेटिव का चिन्ह जो है वो आ जाता है, और कोई पीछे का ऐसी कोई रॉकेट साइंस नहीं, बस यही छोटा सा कॉन्सेप्ट है, ठीक है। अब हम जो एक्चुअल में यूज करते हैं वो यही करते हैं। दिक् कोसाइन के लिए जो हम यूज करेंगे वो हमारे पास यही पॉजिटिव वाला यूज करेंगे, निगेटिव वाला नहीं लगाते। बुक ने भी नहीं लगा रखा, उन्होंने समझा रखा है कि इस वजह से है, लेकिन उन्होंने यूज जो किया है वो सिंपल पॉजिटिव वाला। क्वेश्चन में जो हम यूज करेंगे केवल एक ही लिख के आओगे तो भी पूरे मार्क्स मिलेंगे, कोई जरूरत नहीं है कि दोनों लिख के आओ, आप सिंपल एक लिख के आओ पॉजिटिव वाला, वही आपका सही। लेकिन हमें पता होना चाहिए कि क्यों यह ऐसा होता है, ठीक। ये हो गया दिक् कोसाइन। अब बात समझ गए ना, ये हमने रेखा के दिक् अनुपात व दिक् कोसाइन देख लिए कि रेखा के दिक् अनुपात अनंत होते हैं और दिक् कोसाइन दो प्रकार के होते हैं, जबकि सदिश में दोनों एक एक प्रकार के थे, ठीक। रेखा पर क्योंकि अनंत सदिश स्थित होते हैं इसलिए इसके दिक् अनुपात अनंत होते हैं, ठीक है। अब हम रेखा को एक सदिश मानकर ही आगे बात करेंगे। कोई रेखा दी जाएगी तो रेखा पर कोई दो बिंदु लेकर हम उसको सदिश ले लेंगे, क्योंकि वो जो सदिश होगा उस रेखा को संतुष्ट कर रहा होगा, उसी से हम आगे के परिणाम निकालते हुए इन क्वेश्चंस को हल करेंगे। यहां तक बात क्लियर है सभी को? चले आगे। अब चलते हैं इस पर कैसा क्वेश्चन बनता है। जैसे सिंपल एक क्वेश्चन कर लेते हैं इस पर। जैसे पहला उदाहरण दिया गया है आपका, सिंपल सा उदाहरण है, कह रहा है यदि एक रेखा एक्स वाई जेड अक्षों की धनात्मक दिशा के साथ 90 डिग्री, 60 डिग्री और 30 डिग्री का कोण बनाती है। अरे एक्स अक्ष के साथ जो कोण बनते हैं इसको अल्फा से, वाई अक्ष के साथ जो कोण बनता है बीटा से, धनात्मक दिशा के साथ। सिंपल आपको पता है कि अल्फा बराबर दिया गया है 90 डिग्री, बीटा बराबर वाई अक्ष के साथ जो कोण होता है बीटा होता है 60 डिग्री, जेड अक्ष के साथ जो कोण होता है वो गामा होता है, वो 30 डिग्री दिया गया। ठीक, ये अल्फा बीटा गामा दिए गए। आपसे क्या पूछ रहा है, इनके दिक कोसाइन, दिक कोसाइन क्या होते हैं, cos alpha cos beta cos gamma, cos alpha cos beta cos gamma. रख दो सभी की वैल्यू, अल्फा की वैल्यू कितनी है, कॉस 90, कॉस 60 और कॉस 30। कॉस 90 हमारे पास कितना हो गया जीरो, कॉस 60 कितना हो गया वन बाई टू, साइन 30 हो गया रूट थ्री बाई टू। बस यही आंसर है। क्लियर, डायरेक्ट है क्वेश्चन। देखो क्वेश्चन में नहीं वो ज्यादा रॉकेट साइंस ही काम आने वाली है, मैंने बस बता दिया ताकि आपको लॉजिक क्लियर हो। बाकी क्वेश्चन देखो इसको अगर वो नहीं एकदम मतलब पहली बार वो देख रहा है तो वो यहां से समझे, सीधे डायरेक्ट फार्मूला याद करे, सीधे आंसर लगाए, क्वेश्चन लगाए। जिसको पता है वो डिटेल में समझ लेगा तो अच्छी बात है, कहीं फंसेगा नहीं, कोई दूसरा क्वेश्चन भी बनेगा तो अच्छे से उसको करके आएगा, कोई दिक्कत नहीं होगी उसे। तो ये सिंपल अल्फा बीटा गामा दिया गया था, डायरेक्ट हमने यहाँ पर सीधे हमने cos alpha cos beta cos gamma निकाल दिया। आगे चलते हैं अगले क्वेश्चन की अगर हम बात करें, उससे पहले दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश समझ लेते हैं। आसान टॉपिक है, इसमें कुछ खास कोई वैसी बात नहीं है। हमारे पास कोई एक रेखा है, ठीक, इस रेखा पर हमारे पास कोई दो बिंदु हैं P और Q, ठीक, ये P और Q हमारे पास दो बिंदु हैं। तो अगर इन दोनों बिंदुओं को, मतलब क्योंकि यही कह रहा है दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा का सदिश, ये दो बिंदु हैं, इनको मिलाने वाली एक ये रेखा है, इस रेखा पर एक प्रकार से ये दो बिंदु हैं, इनका सदिश लिखना है। तो अगर हमें इस रेखा के निर्देश, बिंदुओं के निर्देशांक पता है, ये मान लो x one comma y one comma z one है, ये x two comma y two comma z two है, तो इसका हम सदिश लिख सकते हैं। अगर हम इसका पी क्यू सदिश लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। क्या होता है पी क्यू सदिश आप लिखिए x two minus x one, same वैसे ही चलेगा। जो उसको वेक्टर आता है उसको ये चैप्टर समझने में बिल्कुल दिक्कत नहीं होगी। इसलिए मैं एक बार फिर से कहता हूं, अगर तुमने वेक्टर का वन शॉट नहीं देखा तो एक बार उसको पहले देखना, फिर इसको देखना, प्रॉपर रिलेट कर पाओगे। X two minus x one i cap, क्योंकि बाद वाले से पहले वाले को बताते हैं, y two minus y one j cap और plus z two minus z one k cap. बस यही है, दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश हमने लिख दिया। अब सदिश लिख दिया तो इसके दिक कोसाइन और दिक अनुपात निकालने में तुम्हें कोई दिक्कत ही नहीं होगी। दिक अनुपात तो तुम्हें पता ही है कैसे निकालने, दिक अनुपात अभी पीछे निकाला भी था, वैसे मैंने निकाल के दिखा दिया था पीछे ही, कहां पर दिखाया था, ये दिखाया नहीं था, ये दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश यही बता दिया था एक प्रकार से। ये सिंपल, अब इन दोनों बिंदुओं को मिला देते हैं, इनसे हमारे पास क्या हुआ, दिक अनुपात आपको क्या लिखने, x two minus x one ऐसे ही y two minus y one और z two minus z one. ये क्या हो गए, किसी रेखा के हमारे पास यहां से दिक अनुपात आ गए। ठीक, दिक कोसाइन तुम आराम से लिख ही लोगों, कोई दिक्कत नहीं, वही cos alpha cos beta cos gamma है, एल बराबर आपको पता है, आराम से उसी के अकॉर्डिंग आप दिक कोसाइन लिख लोगे कि सर हमारे पास कॉस अल्फा होता है, वैसे कॉस बीटा भी होता है, लेकिन अगर तुम्हें इस स्थिति सदिश के रूप में दिया गया तो आप एल एम एन लिखोगे, एल एम एन। एल हमारे पास क्या हो जाएगा, फार्मूला होता है आपके पास एल बराबर यहां से होता है ए बटे, ये डायरेक्ट मैं लिख देता हूं, एल बराबर यहां से क्या हो जाएगा, दिक अनुपात ऊपर होते हैं ना, x two minus x one बटे में अंडर रूट के अंदर x two minus x one का होल स्क्वायर, क्योंकि क्या होता है ए मतलब ए बी सी ये क्या है, दिक अनुपात है, यही तो है हमारे पास, ये बेसिकली एक प्रकार से क्या है, ये हमारे पास ए है, ये बी है, ये सी है, दिक अनुपात है। ए बटे mod of OP, mod of OP मतलब इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर, इसका स्क्वायर रख दो, plus y two minus y one का होल स्क्वायर, मैं फार्मूला लिख देता हूं z one minus z one का होल स्क्वायर। ठीक, ऐसे ही आप एम लिख लोगे, मैं कॉपी कर दूं, कॉपी कर लूं क्या है, यहाँ पे बी हो जाएगा, बी हमारे पास क्या है y two minus y one, ठीक, ये हमारे पास एम के बराबर हो जाएगा। ऐसे ही एन और लिख देते हैं, लिख ही दो भाई इतनी देर में, z two minus z one upon under root के अंदर x two minus x one का whole square plus y two minus y one का whole square plus z two minus z one का होल स्क्वायर। ठीक, यहाँ तक बात क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं। हमने ये दो बिंदुओं को मिलाने वाला सदिश लिख लिया, दो बिंदु है तो आपको पता है कैसे लिखना है उसका सदिश, उसके दिक अनुपात वही होते हैं आई जे के के जो गुणांक होते हैं। फार्मूला आपको पता है, एल बराबर होता है A upon mod of OP, OP मतलब वही जो वेक्टर हम लिखते थे, अब यहाँ पी क्यू है तो मॉड ऑफ पी क्यू हो जाएगा, जो भी नाम है उसका परिमाण हो जाएगा, ऊपर ए बी, फिर B of mod of OP, C mod of OP. ठीक है, इस पर एक क्वेश्चन कर लेते हैं क्योंकि डायरेक्ट क्वेश्चन समझ कर लेंगे तो अच्छे समझ में आ जाएगा। जैसे ये दो बिंदु है, इनको मिलाने वाली रेखा के दिक कोसाइन लिखने हैं केवल, तो आपको पता है कोई मान लो रेखा होगी, इस रेखा पर कोई दो बिंदु दिए गए, ये दो बिंदु मान लो माइनस टू, फोर और माइनस फाइव है, और ये हमारे पास वन कॉमा टू कॉमा थ्री है। ये हमने मान ली कि अपने मन से कोई रेखा, ऐसा कोई जरूरी नहीं यही रेखा होगी। ये हमने बिंदु P मान लिया, ये बिंदु Q मान लिया। सीधे मैं लिखना स्टार्ट करता हूँ। PQ सदिश मैं एक बार लिख देता हूँ कि PQ सदिश क्या बनेगा। PQ सदिश Q माइनस पी चलेगा ना, Q minus P, O Q minus O P एक प्रकार से, ठीक है। तो Q माइनस पी मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं, वन माइनस टू मतलब माइनस थ्री हो जाएगा, तो ये आई कैप आ जाएगा, ठीक। वन माइनस टू मतलब समझ रहे हो, one minus two minus minus plus, तो दो एक तीन आई कैप, दो माइनस दो ये हमारे पास माइनस का two J cap, three minus minus plus पांच तीन आठ प्लस का आठ के कैप, ये हमारे पास क्या आ गया, पी क्यू वेक्टर आ गया, ठीक है। डायरेक्ट चलेगा अब तो मॉड ऑफ पी क्यू और निकाल ले, फिर डायरेक्ट रहेगा, आसानी रहेगी। तो मॉड ऑफ पी क्यू क्या आ जाएगा, अंडर रूट के अंदर तीन का स्क्वायर नौ, दो का स्क्वायर चार, आठ का स्क्वायर चौसठ, तो मॉड ऑफ पी क्यू हमारे पास आ जाएगा चौसठ चार अड़सठ नौ सतहत्तर, अड़सठ और नौ सतहत्तर, रूट सतहत्तर आ जाएगा, ठीक है। तो पी क्यू हमारे पास कितना आ गया, मॉड ऑफ पी क्यू रूट सतहत्तर आ गया, ठीक। <coughs> बाकी तो पता ही है, कोई दिक्कत ही नहीं, रखते हैं। देखो अब यहां से हम लिखते हैं एल एम एन, एल हमारे पास देखो अब ये ए बी सी डायरेक्ट आ गया, ये हमने वही तो निकाला है x two minus x one जो हमने यहाँ पे लिखा था दिक अनुपात x two minus x one, y two minus y one, तो यहां से x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one, ये क्या आ गया, ये दिक अनुपात ही आ गए थ्री माइनस टू और आठ, ठीक। तो यहां से फार्मूला होता है ए बटे अंडर रूट के अंदर, या फिर सीधे मैं यहां से लिख देता हूं मॉड ऑफ पी क्यू, क्योंकि वो चीज हम निकाल चुके हैं। ए हमारे पास कहाँ है, ये ये हमारे पास ए है, ये हमारे पास बी है, ये हमारे पास सी है, ये हमारे पास सी है, रख दो। ए की वैल्यू कितनी है, तीन बटे रूट सत्तर। ऐसे ही एम निकाल दो, बी बटे मॉड ऑफ ओपी, तो बी हमारे पास कितना है, माइनस टू, चिन्ह के साथ लेना है भाई, रूट सत्तर। एन बराबर कितना है, आठ बटे, अरे भाई फार्मूला तो लिख दो, सी बटे मॉड ऑफ पी क्यू, तो ये हमारे पास कितना आ जाएगा, आठ बटे रूट सत्तर। ये हमारे पास क्या हो जाएगा, ये बेसिकली हमारे पास दिक कोसाइन आ गया। जिसको देखो आता है वो साथ साथ क्वेश्चंस करते चले तो उसको प्रैक्टिस हो जाएगी अच्छी से। दो बिंदु हमें दिए गए थे, इनसे मिलाने वाला पहले सदिश लिखा, इसका मॉड निकाल दिया, क्योंकि फार्मूले में पता है कि ए बटे मॉड ऑफ पी क्यू, बी बटे, यही सेम फार्मूला है जो हमने वहां पर पीछे यूज किया था जब हम दिक अनुपात या दिक कोसाइन निकाल रहे थे, वही सेम फार्मूला है, उसी प्रकार में यहां पर निकालेंगे, ठीक है। चले आगे। तो ये बात हो गई किसी दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा के दिक कोसाइन के बारे में कि दिक कोसाइन कैसे निकालने होते हैं। आगे हमारे पास जो टॉपिक स्टार्ट होता है उससे पहले एक चौथा क्वेश्चन और बचा है, उसके बाद दो क्वेश्चन इसके और बचे हैं जो इंपॉर्टेंट है, बाकी हमारे पास पहले एक्सरसाइज में यही दिया गया है, दिक अनुपात और दिक कोसाइन। इन्हीं इन ये इतनी चीजें तुम्हें क्लियर है तो वो सारे तुम कर लोगे। कुछ अच्छे क्वेश्चन जो है वो हम कर लेते हैं। जैसे चौथा उदाहरण तुम्हें दिया गया है, एक्स वाई जेड अक्षों के दिक कोसाइन और दिक अनुपात निकालना है। एक्स वाई जेड अक्षों के अलग अलग निकालने, इसका मतलब समझना बहुत इंपॉर्टेंट बात है ये। एक्स वाई जेड अक्षों के तुम्हें क्या करना है, दिक अनुपात और दिक कोसाइन निकालना है। ये हमारे पास एक्स अक्ष है, ये वाई अक्ष है, जेड अक्ष, मतलब तीनों के साथ अलग अलग निकालने। पहले हम बात करें अगर एक्स अक्ष की, कि एक्स अक्ष के जो हमारे पास दिक कोसाइन होंगे। अच्छा, दिक कोसाइन होते क्या है सर? दिक कोसाइन होते हैं cos alpha, cos beta, cos gamma, यही होते हैं ना। अब एक्सिस की बात हो रही है और कुछ पॉइंट तो दिए नहीं है, तो अल्फा बीटा गामा ही निकालने पड़ेंगे क्योंकि कोण रख के ही निकालना पड़ेगा। तो देखो एक्स अक्ष के साथ एक्स अक्ष जब हमने लिया तो अल्फा की वैल्यू यहां पर कितनी होगी बताओ। अब अल्फा क्या होता है, एक्स अल्फा क्या है, अल्फा मतलब क्या होता है, एक्स अक्ष के साथ उस सदिश का झुकाव। तो एक्स अक्ष का एक्स अक्ष के साथ झुकाव क्या होगा, 90 डिग्री, सीधी सी बात है, क्योंकि अल्फा होता है उस सदिश का एक्स अक्ष के साथ झुकाव। अब यहां पर एक्स अक्ष के सापेक्ष ही हम निकाल लें उसका क्या, कोसाइन, और कोसाइन अगर एक्स अक्ष के सापेक्ष निकाल ले तो अल्फा की वैल्यू जीरो डिग्री, क्योंकि एक्स अक्ष का एक्स अक्ष के साथ जो झुकाव होगा वो जीरो डिग्री हो जाएगा। लेकिन एक्स अक्ष का वाई अक्ष के सापेक्ष 90 डिग्री, ऐसे ही जेड अक्ष के सापेक्ष गामा बराबर वो भी 90 डिग्री। अरे ये आपस में तीनों परपेंडिकुलर होती है ना, एक्स अक्ष का वाई के साथ 90 डिग्री, जेड के साथ 90 डिग्री। सीधा ये हमारे पास हो गया कॉस जीरो, कॉस 90, और ये हमारे पास हो गया कितना, कॉस 90। तो ये हमारे पास आ जाएगा जीरो, ये हमारे पास आ जाएगा वन, ये वन। तो एक्स अक्ष का कितना आ गया, एक प्रकार से हम इसको लिख लें जीरो कॉमा, ऐसे ही लिख दो कोई दिक्कत नहीं, सिंपल ऐसे ही रहने दो कोई दिक्कत नहीं। ये हमारे पास हो गया एक्स अक्ष के साथ एक्स अक्ष के दिक कोसाइन हो गए। इसको मैं थोड़ा सा छोटा करके इधर शिफ्ट कर देता हूँ, ठीक है ना। ये आपस में तो 90 डिग्री, मैं कोण ये इस वजह से फिगर बना दिया ताकि आपको स्पष्ट रहे। ये आपस में सब 90 डिग्री के होते हैं, मतलब आपको पता ही एक्स अक्ष का वाई अक्ष के साथ, वाई का जेड के साथ, जेड का एक्स के साथ, वो सब 90 डिग्री होते हैं। अब ऐसे ही अगर वाई अक्ष का निकालना है तुम्हें तो वाई अक्ष का निकाल लो, वाई अक्ष, वाई अक्ष वाले में सिंपल क्या होगा, देखो यहाँ पे समझो, अल्फा के साथ कोण तो 90 डिग्री हो जाएगा क्योंकि अल्फा होता है एक्स अक्ष के साथ, तो वाई का एक्स के साथ, इसका समझ रहे हो, एक्स अक्ष के साथ जो चलता है वो अल्फा है, वाई अक्ष के साथ जो चलता है वो बीटा है, जेड अक्ष के साथ जो चलता है वो गामा है। वाई अक्ष का अल्फा के साथ कोण क्या हो जाएगा, 90 डिग्री। ऐसे ही हमारे पास बीटा जो हो जाएगा वो जीरो डिग्री हो जाएगा क्योंकि वाई अक्ष का वाई अक्ष के साथ जीरो डिग्री हो जाएगा, ठीक। ऐसे ही गामा बराबर हो जाएगा 90 डिग्री। फिर से रख लो, मैं डायरेक्ट लिख रहा हूं अब, कॉस 90, कॉस जीरो और कॉस 90, ये हमारे पास हो जाएगा यहाँ पे ये वन, ये जीरो, कॉस 90 की वैल्यू हमने वन लिख दी क्या, अरे ये यार कॉस जीरो वन हो गया, ये जीरो ये जीरो, भाई सही कर लेना, तुम लोग को कमेंट कर रहे हो सर जीरो नहीं वन होती है, वन होती है, वन होती है सर, जीरो होती है। कॉस 90 जीरो, कॉस वन हमारे पास, कॉस जीरो वन हो गया, कॉस 90 जीरो हो गया, ठीक। ये हमारे पास आ गया वाई अक्ष के साथ। ऐसे ही जेड अक्ष के साथ निकाल लो, जेड अक्ष के साथ जब निकालेंगे तो अल्फा 90 रहेगा, क्योंकि एक्स अक्ष के साथ जेड अक्ष का जो झुकाव 90 डिग्री, वाई अक्ष के साथ मतलब बीटा भी 90 डिग्री, जेड अक्ष का जो गामा होता है वो हमारे पास 0 डिग्री हो जाएगा, क्योंकि जेड अक्ष का जेड अक्ष के साथ झुकाव 0 डिग्री हो जाएगा। अब यहां पे रख लो कॉस 90, कॉस 90 और कॉस 0, तो ये हो गया 0 0 1, ये हमारे पास आ जाएगा जेड अक्ष के साथ। बस यही आंसर है। बढ़िया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है कि पूछना क्या चाहता है। एक्चुअल में यही चीज वो पूछना चाह रहा था कि एक्स अक्ष के साथ झुकाव इसका कितना है, मतलब एक्स अक्ष वाई अक्ष जेड अक्ष के साथ दिक् कोसाइन कितने होंगे। तो एक्स अक्ष के साथ दिक् कोसाइन अलग निकालोगे, ये हमारे पास बेसिकली क्या है, आप सभी में ऐसे ही लिखेंगे, ये हमारे पास एल है एक प्रकार से, ये एम है, ये एन है, ऐसे डिटेल में लिख के आओगे, प्रॉपर सोल्यूशन लिख के आओगे, ठीक है। क्लियर है सभी को? चले आगे एक क्वेश्चन और इस पे करते हैं, जो ये अच्छा क्वेश्चन है, ये भी कह रहा है यहाँ पर, यहाँ पर एक हमारे पास वही वेक्टर की प्रॉपर्टी लगने वाली है, उसी का उपयोग करेंगे। एक रेखा के दिक् कोसाइन हमें ज्ञात करने हैं जो सदिशों के साथ समान कोण बनाती है। सदिशों के साथ समान कोण बनाने का मतलब क्या है, सदिशों के साथ जो ये कोण बनते हैं उन्हीं को तो हम ये बोल रहे हैं अल्फा बीटा गामा। अरे किसी सदिश के साथ जो ये कोण बनते हैं, ये अल्फा ये बीटा ये गामा, ये सदिश के साथ ही तो कोण बने, उन्हीं को अल्फा बीटा गामा बोलते हैं ना। तो किसी सदिश के साथ जो कोण है वो समान है, अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा है। ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। क्या गिवन है कि निर्देशाक्षों के साथ समान कोण बनना, निर्देशाक्ष मतलब वो अक्ष को साथ, निर्देशांक वाली अक्ष के साथ, एक्स वाई जेड अक्षों के साथ समान कोण बनना है। तो अल्फा बराबर बीटा बराबर गामा, इनके साथ अगर तुम कॉस ले लोगे तो कॉस अल्फा बराबर हो जाएगा कॉस बीटा बराबर हो जाएगा कॉस गामा का। ये बात एक्चुअल में हमें दी है, ये क्या है क्वेश्चन में हमें दिया है, बाय डिफॉल्ट ये ऐसे दिया है, ठीक। अब आपको एक प्रॉपर्टी बस याद होनी चाहिए, उससे काम हो जाएगा आपका। आपको याद होगा जो मैंने पढ़ाई थी पिछले चैप्टर में कि cos square alpha plus cos square beta plus का कॉस स्क्वायर गामा जो ये होता है बराबर होता है वन के, L square plus M square plus N square equal to one के बराबर होता है। अब तुम यहां पर क्या करोगे, बस एक चीज रखनी है, आपको पता है कि कॉस अल्फा कॉस बीटा के बराबर है, बराबर है कॉस गामा के, तो सिंपल यहाँ पे एक काम करो ना, सबकी जगह कॉस अल्फा रख लेते हैं, कॉस गामा की जगह भी कॉस स्क्वायर अल्फा रख सकते हैं। ये कितना हो गया, थ्री कॉस स्क्वायर अल्फा बराबर वन, कॉस स्क्वायर अल्फा बराबर वन बाई थ्री, तो कॉस अल्फा बराबर <coughs> plus minus one upon under root के अंदर थ्री। ये हमारे पास क्या आ गई, कॉस अल्फा आ गया। सेम कॉस बीटा के बराबर है, सेम कॉस गामा के बराबर है, तो यहीं से हम लिख देंगे ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा plus minus one by root three, ये भी हमारे पास क्या हो जाएगा plus minus one upon root three, ये भी हमारे पास हो जाएगा plus minus one upon root three. तो cos square alpha cos square beta हमारे पास किसके बराबर है, plus minus one by root three plus minus one by root three plus minus one by root three. Cos alpha cos beta cos gamma, यही दिक कोसाइन है, इन्हीं की वैल्यू निकालनी थी। ये क्या हो गई दिक कोसाइन।
क्लियर सभी को? ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन थे, चौथा उदाहरण और ये उदाहरण जो है थोड़ा सा इंपॉर्टेंट है, इसलिए इंपॉर्टेंट है कि इसमें ये प्रॉपर्टी जो लगनी है, याद रखना जो वेक्टर में प्रॉपर्टी लगाई थी वही सब यहाँ पे काम आ रही, क्योंकि रेखा को एज ए वेक्टर क्रिएट करके हम क्या कर रहे हैं, एज ए वेक्टर एज्यूम करके ही हम आगे की सारे परिणाम इसके निकाल लें कि उस पर हमें पता है कि किसी रेखा पर अनंत दिक अनंत सदिश होते हैं, उनमें से कोई एक सदिश लेके उसको लेके रेफरेंस में हम सारे क्वेश्चंस यहाँ पर हल कर रहे हैं। ठीक है, चले आगे। ये हमारे पास टेन इलेवन पॉइंट वन के बारे में बात थी, अभी तक सिर्फ रेखा के दिक अनुपात या दिक कोसाइन के बारे क्वेश्चन है, सारे क्वेश्चंस मैंने जो इंपॉर्टेंट है वो लगवा दिए और बाकी आप तुम आराम से लगा लोगे, कोई दिक्कत नहीं होगी। आगे का जो हमारा टॉपिक है वो स्टार्ट होता है अंतरिक्ष में रेखा का समीकरण। अब इसका एक ही रूप हमें दिया गया, इसके भी पहले दो रूप होते थे, अब एक रूप दिया गया उसी के क्वेश्चन दिए गए, तो वही रूप आराम से समझते हैं और इंपॉर्टेंट भी है और बहुत प्यारा, आसानी से क्लियर हो जाएगा। देखो बात समझो, एक रूप दिया गया, जैसे मान लो समझ रहे हो ना, जब इलेवंथ में आप थे या टेंथ में निर्देशांक ज्यामिति पढ़ रहे हो, नाइन्थ टेंथ से, तो टेंथ में आपने रेखा के अलग अलग रूप पढ़े थे ना, कि अंतःखंड रूप में रेखा का समीकरण y बराबर एम एक्स प्लस सी पढ़ते थे आपकी, ढाल रूप में रेखा का समीकरण, फिर उसके बाद तुमने पढ़ा था कि वो एक अंतःखंड में पिया एक बिंदु पता है तो रेखा का समीकरण पढ़ते थे, अलग अलग ऐसे पढ़ते थे। ऐसे सिंपल एक रूप दिया गया है रेखा के समीकरण का। कैसा एक रूप दिया गया है कि दिए गए एक बिंदु से जाने वाली तथा दिए गए सदिश के समांतर रेखा का समीकरण आपको निकालना है। मतलब क्या है, कहना ये क्या चाह रहा है, कह रहा है कि दिए गए बिंदु से जाने वाली, मतलब एक कोई बिंदु दिया होगा उससे जाने वाली रेखा, ऐसे समझो ये हमने एक रेखा बनाई, इस पर क्या है एक बिंदु तुम्हें पता है, मान लो ये बिंदु ए पता है जिसके निर्देशांक x one comma y one comma z one है, ठीक, ये तो कह रहा है दिए गए एक बिंदु से जाने वाली, तो एक दिया गया बिंदु है इससे जाने वाली ये रेखा हो गई, तथा दिए गए सदिश के समांतर रेखा का समीकरण, इसके समांतर एक हमें सदिश और दिया गया, इसके समांतर क्या दिया गया, इसके समांतर एक तुम्हें सदिश और पता है, उसको मान लो हमने मान लिया बी वेक्टर, और बी वेक्टर को मैंने ऐसे लिख लिया A I cap plus B J cap plus C K cap. अरे जब तुम्हें सदिश दिया गया है तो सदिश मतलब इस रूप में दिया गया होगा ना, A I cap B J cap और सी के कैप, हमने ये एक सदिश मान लिया। इस रूप में तुम्हें रेखा का समीकरण निकालना है। क्या क्या तुम्हें ज्ञात हो, ये क्वेश्चन में गिवन होगा, तब तुम्हें रेखा का समीकरण निकालना है कि एक रेखा है उस पर एक बिंदु दिया गया है और उस रेखा के समांतर एक सदिश दिया गया है, तब तुम्हें क्या करना है, रेखा का समीकरण तुम्हें यहां से निकालना है। तब रेखा का समीकरण क्या होगा, उसका व्यापक रूप क्या होगा, वो हमें लिखना है। मैंने इसका डेरिवेशन बाकायदा कराया हुआ है डी के लेक्चर में, अब इसे इसका फार्मूला समझेंगे और इस पर क्वेश्चंस करेंगे, ठीक है, क्योंकि डेरिवेशन नहीं पूछा जाता है बट फिर भी मैंने कराया हुआ है पूरे कॉन्सेप्ट के साथ, आ भी सकता है, ऐसा कोई जरूरी नहीं कि नहीं पूछेगा, लेकिन मैंने वो कराया हुआ है तो आप वहां से देख सकते हो। मैं यहां पर क्या लिखोगे, सिंपल यहां से रेखा का समीकरण जो होता है मैं लिखता हूं, रेखा का सदिश समीकरण जो होता है, पहले सदिश समीकरण इसका लिखते हैं, फिर इसका कार्तीय समीकरण भी लिखेंगे। सदिश रूप, सदिश रूप या सदिश समीकरण जो होता है वो हमारे पास होता है आर वेक्टर बराबर ए वेक्टर प्लस का लैम्डा बी वेक्टर। ये हमारे पास क्या होता है, ये इसका समीकरण होता है। आर वेक्टर क्या है, आर वेक्टर एक व्यापक, एक मतलब ऐसे मान सकते हो, आर वेक्टर हमारे पास बेसिकली क्या है, इस रेखा पर हम क्या जब डेरिवेशन करते हैं तो इस रेखा पर एक बिंदु लेते हैं अपने मन से जो इस रेखा पर स्थित सभी बिंदुओं को संतुष्ट करता है। एक समझ लो एक प्रकार से एक स्टैंडर्ड हम एक बिंदु ले लेते हैं एक्स वाई जेड, ठीक, स्टैंडर्ड एक बिंदु ले लेते हैं, वो इस रेखा पर स्थित अनंत बिंदुओं को संतुष्ट करता है। तो जब भी हम आर वेक्टर की यहां पर बात करेंगे तो आर वेक्टर का मतलब बेसिकली क्या होता है, मैं लिख देता हूं। आर वेक्टर जब भी यहां पर आएगा उसका मतलब होता है X I cap, Y J cap, Y J cap और जेड के कैप। ये हमारे पास बेसिकली आर वेक्टर होता है। ए वेक्टर क्या है, ये बिंदु ए, इसी का जो ये बिंदु ए है इसका जब हम स्थिति सदिश लिख लेते हैं, इस ए बिंदु का स्थिति सदिश ही ए वेक्टर है और वो क्या है X one, X one Y one Z one माने थे इसके निर्देशांक, X one I cap, Y one J cap और Z one K cap. B vector तो मैं अभी बताया ही कि बी वेक्टर क्या है, तो बी वेक्टर हमारे पास है A I cap, B J cap और सी के कैप। ये बेसिकली हमारे पास क्या है, ये हमारे पास जो हमने ये सदिश रूप लिखा उसमें हमारे पास आर वेक्टर क्या है, ए वेक्टर क्या है, बी वेक्टर क्या है, वो मैंने सारी चीजें लिखी। ये होता है व्यापक रूप, इसको सदिश रूप बोलते हैं। इसी का एक कार्तीय रूप होता है। जब ये आर वेक्टर का मान यहाँ, ए वेक्टर का मान यहाँ और बी वेक्टर का मान तुम यहाँ रख देते हो तो जो तुम्हें रूप निकल के आता है उसे हम कार्तीय रूप कहते हैं। मैं उसको रूप निकाल के दिखाता हूँ, डायरेक्ट नहीं, मैं उसको डेराइव कर देता हूँ ताकि क्वेश्चन में भी वो काम आता है सेम उसी प्रोसीजर से। आप आर वेक्टर की जगह वैल्यू रखो, मैंने आर वेक्टर की जगह वैल्यू रखी, क्या आर वेक्टर की value X one I, X I cap, Y J cap और जेड के कैप बराबर ए वेक्टर। ए वेक्टर हमारे पास क्या है, X one I cap, Y one J cap और Z one K cap plus lambda B vector. तो लैम्डा और बी वेक्टर हमारे पास कहां है, ये A I cap, B J cap, C K cap, A I cap, B J cap, C K cap. ये हमने सभी की वैल्यू रख दी। इस समीकरण में हमने सभी के मान रखे केवल, ये कहां से आया है, इस समीकरण में हमने सभी के मान रख दिए। इसको समीकरण एक दे दो, ये सदिश समीकरण है, सदिश रूप है, ऐसे ही यूज होगा। इसके सभी के मान हमने यहां पर रख दिए तो वो हमें प्राप्त हो गया। अब इसको हल कर लेते हैं। कैसे हल करेंगे, देखो ये हमारे पास, इसको ऐसे रहने दो, X I cap, Y J cap, Z K cap. यहां से क्या करो, देखो लैम्डा का अंदर गुणा होगा, आई कैप वाला आई कैप के साथ ले लो, तो आई कैप का आई कैप के साथ ले लोगे तो X one plus lambda A I cap, ऐसे ही Y one plus lambda B J cap, ऐसे ही Z one plus lambda C K cap, ये आ जाएगा। ठीक, इक्वल लगा है, समान सदिश है, आई कैप आई कैप के बराबर, जे कैप जे कैप के बराबर, के कैप के कैप के बराबर, तो x बराबर आ गया x one plus lambda a. ऐसे ही हमारे पास y बराबर आ गया y one plus lambda b, ऐसे ही हमारे पास z बराबर आ गया z one plus lambda c. Simple हमने गुणांक सबके बराबर कर दिए। यहां से क्या करो, लैम्डा का मान निकालो। लैम्डा का मान निकालोगे तो क्या आ जाएगा, x minus x one upon a, lambda बराबर यहां से आ जाएगा y minus y one upon b, यहां से आ जाएगा लैम्डा बराबर z minus z one upon c. सभी लैम्डा के बराबर है, तीनों को बराबर कर दो, x minus x one upon a बराबर y minus y one upon b, z minus z one upon c. ये होता है रेखा का कार्तीय समीकरण, रेखा का कार्तीय समीकरण। बात समझ गए? इसे क्या कहते हैं, इसे रेखा का कार्तीय समीकरण बोलते हैं। ये बेसिकली रेखा का कार्तीय समीकरण, ये रेखा का सदिश समीकरण हो गया और ये रेखा का तुम्हारा कार्तीय समीकरण हो गया। देख लो एक बार, कोई दिक्कत हो कोई समस्या तो बताओ भाई। आसान है, बस ए बी सी के ए बी और आर के मान रख के हमने यहां से कार्तीय समीकरण निकाल दी। ये हमने इस वजह से डेराइव करके बताया, जैसे ये डेरिवेशन हो रहा है कार्तीय रूप का वैसे ही क्वेश्चन सॉल्व होंगे। हमें सदिश रूप मान लो पता है, सदिश रूप हमने डायरेक्टली लिख लिया, अब कह देगा इसका कार्तीय रूप लिखो, तो आप एक तरीका तो ये है कि अब आपको यहां से देखो क्या क्या चीजें तुम्हें पता है, ध्यान सुनो। ये हमारे पास ए बी सी क्या है, दिक अनुपात है किसके, इस सदिश के। देखो इस सदिश के दिक अनुपात क्या होंगे, बी वेक्टर के दिक अनुपात क्या है, ए बी सी। तो नीचे जो ए बी सी लिखे हैं वो क्या है, जो तुम्हें बी वेक्टर दिया जाएगा उसी के दिक अनुपात है, डायरेक्टली लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं। X one Y one Z one क्या है, ये हमारे पास जो बिंदु के निर्देशांक है, ये एक्स वन, ये वाई वन, ये जेड वन, और एक्स वाई जेड ये हमेशा वैसे ही रहेगा, व्यापक रूप में समीकरण आएगा, एक्स वाई जेड के रूप में समीकरण आएगा। तो एक्स वाई जेड ऐसे ही, ये एक्स वन कहां से आ गया भाई, एक्स है ये, ठीक है। तो एक्स वाई जेड तो हमारे पास बेसिकली वैसे ही रहेंगे, कोई दिक्कत नहीं, वो तो व्यापक रूप में समीकरण निकलेगा। X one Y one Z one क्या है, इस बिंदु ए के निर्देशांक, ए बी सी क्या है, उसके दिक अनुपात। तो डायरेक्ट भी हमें लिख सकते हैं, अगर तुम्हें ये बिंदु पता हो, तुम्हें ये सदिश पता हो, तो सीधे वैल्यू पुट करो इसमें, X one Y one Z one की जगह बिंदु ए के निर्देशांक, ए बी सी की जगह दिक अनुपात रख दो, आंसर आ जाएगा। लेकिन क्वेश्चन क्या होता है, कभी कभी तीन या चार मार्क्स में ऐसा ही क्वेश्चन पूछा जाता है। कैसा क्वेश्चन, कि इस बिंदु से जाने वाली और इस सदिश के समांतर सदिश और कार्तीय समीकरण इसके लिखना है। मतलब तुम्हें बिंदु ये पता है, बिंदु मतलब ये बिंदु ए पता है, इसके समांतर कौन सा सदिश पता है, समांतर बी सदिश पता है, तो तुम्हें बिंदु पता है और सदिश बी पता है, तो सदिश रूप तुम डायरेक्टली ऐसे लिख दिया कि आर वेक्टर बराबर ए प्लस लैम्डा बी, ए वेक्टर की जगह तुमने ये उठा के रख दिया, बी वेक्टर की जगह ये उठा के रख दिया। फिर जब तुम कार्तीय रूप चाहो तो डायरेक्ट ऐसे भी लिख सकते हो कि तुम डायरेक्ट फार्मूले में वैल्यू रख दो, लेकिन आप अगर ऐसे डेराइव करके लिखोगे, तीन या चार मार्क्स में आया है तो आपको डेराइव करके ही लिखना होगा। अगर एक या दो मार्क्स में पूछा गया तो डायरेक्ट फार्मूले में वैल्यू रख दो, क्योंकि डायरेक्ट अगर आप ऐसे ये लिख दो और ये लिख दो तो वो एक दो मार्क्स के लिए तो ठीक है, लेकिन अगर तीन चार मार्क्स में पूछा गया है तो आप उसको डेराइव करके ही लिखना तो अच्छा रहेगा, तो आपको सारी चीजें वहां पे पूरे मार्क्स मिलेंगे, मतलब मार्क्स नहीं कटेंगे। कैसे करना है क्वेश्चन मैं बताता हूं, ये तो हो गया। अब हमें यहाँ पे क्वेश्चन पे आते हैं। छठा क्वेश्चन सेम इसी प्रकार का क्वेश्चन है, कह रहा है बिंदु पांच दो माइनस चार से जाने वाली, मतलब हमारे पास कोई रेखा है, किससे जा रही है, उस बिंदु के निर्देशांक दिए गए बिंदु ए पांच दो माइनस चार, ठीक। कह रहा है इससे जाने वाली तथा इस सदिश के समांतर, किस सदिश के समांतर, मतलब कि बी वेक्टर एक प्रकार से दिया है थ्री आई कैप प्लस का टू जे कैप और माइनस का एट के कैप। ये तुम्हें क्वेश्चन में गिवन है कि इस बिंदु से जाने वाली और इस सदिश के समांतर। आप इसका पहले सदिश रूप लिखते हैं, सदिश रूप आप डायरेक्ट लिखो, सदिश रूप का आपके पास फार्मूला है, क्या फार्मूला है सर, सदिश रूप का हमारे पास सर फार्मूला है R vector equal to A vector plus का lambda B vector. R vector ऐसे ही रहेगा, कोई दिक्कत नहीं है। अब मैं बता रहा हूं एकदम ध्यान से सुनना। ए वेक्टर कैसे लिखोगे, इस ए वेक्टर को आप आराम से ऐसे लिख सकते हो, जो ए बिंदु दिया गया इसका स्थिति सदिश, स्थिति सदिश कैसे लिखते हो, सिंपल जो बिंदु दिए गए उसमें आई जे के लगा दो, टू जे माइनस का फोर के, कुछ उसमें रॉकेट साइंस थोड़ा ना यार, इसमें आई जे के लगा दो सिंपल, वो उसका स्थिति सदिश हो गया। तो ए वेक्टर क्या है, इस बिंदु ए का ही जो स्थिति सदिश है वही ए वेक्टर है। तो ए वेक्टर तुम्हारे पास क्या आ गया, five A plus two J minus का फोर के, ठीक, ये हमारे पास आ गया, प्लस लैम्डा बी वेक्टर तुम्हें डायरेक्टली गिवन है थ्री आई कैप प्लस का टू जे कैप माइनस का आठ के कैप। ये हमारे पास क्या आ गया, सदिश रूप निकल के आ गया। इसको नीचे लिख लेते हैं, ठीक। अब सबसे इंपॉर्टेंट बात, किसी के दिमाग में ये ना आना चाहिए कि सर इसमें हम लैम्डा का अंदर गुणा कर लें और इसके साथ इसको हल कर लें, वो काम ना करना। सदिश रूप में दिखाना है, मतलब अलग अलग ऐसे दिखाओगे कि आर वेक्टर तुम्हारा अलग दिख रहा है, आर वेक्टर ही रहना चाहिए, उसकी जगह एक्स आई जे कुछ ना लिख देना। ए वेक्टर तुम्हारे पास ऐसे रख दो, बी वेक्टर ऐसे रख दो, लैम्डा बाहर दिखाओ। ये दिखना चाहिए कि सदिश रूप में लिखा है, किसी के दिमाग में ये ना है कि लैम्डा का गुणा करके सर हम इसको थोड़ा सा हल कर रहे हैं, नहीं, हल नहीं करना, सिर्फ यहीं पे छोड़ देना, यही आंसर है। ये इसका क्या हो गया, सदिश रूप, पहले पार्ट का आंसर हो गया जिसमें हमें रेखा का सदिश रूप जानना था, ये सदिश रूप हो गया, बस यहीं पे छोड़ देना, हल नहीं करना आगे, ठीक। कार्तीय रूप के लिए क्या करोगे आप, वही जो अभी बताया सर, कार्तीय रूप के लिए हम क्या करते हैं, आर वेक्टर की जगह बस जो हमारे पास सदिश रूप है इसमें आर वेक्टर की जगह X I cap, Y J cap और जेड के कैप लिखेंगे।
बस आई जे के हटा देंगे तो सिंपल हमारे पास वो कार्तीय रूप हो जाएगा। इसमें आई जे के कहाँ आया है, एक्स वाई जेड के रूप में आएगा, एक कार्तीय समीकरण आ जाएगा। कार्तीय समीकरण का मतलब है वो एक्स वाई निर्देशांश वाला हमारे पास जो समीकरण होगा, जो किसी तल पर निरूपित कर रहे हैं उसको हम सिंपल दिखा रहे हैं, जो एक्स वाई अक्षों के रूप में निरूपित होगा, सिंपल ऐसे समझो। यहां पर थ्री डी है तो जेड एक्स भी चल रही है, तो आर वेक्टर का मान यहां पे उठा के रख दो, कहां पे, इस समीकरण में हम रखते हैं X I cap Y J cap, ये लॉन्ग वाला मेथड मैं बता रहा हूं जो अभी पीछे बताया था, और जेड के कैप बराबर हो गया, ये हमारे पास रख दो five I two J minus का फोर के प्लस का लैम्डा बी वेक्टर क्या है ये थ्री आई कैप प्लस का टू जे माइनस का आठ के। ठीक है, ये बात क्लियर है। हमने सिंपल आर वेक्टर की उठा, आर वेक्टर की जगह एक्स वाई जेड रख दिया। ठीक है, अब वही काम करो जैसे अभी किया था, X I cap Y J cap और जेड के कैप। यहां से लैम्डा का अंदर गुणा कर रहे हैं, आई कैप के साथ ले रहे हैं, तो फाइव डायरेक्ट लिख रहे हैं, five plus three lambda I cap, two plus two lambda J cap, minus four minus eight lambda K cap. ठीक, ये हमारे पास आ गया। आई कैप आई कैप के बराबर जे कैप, जे कैप के बराबर के कैप, के कैप के बराबर, तो आई कैप आई कैप के बराबर मतलब कि एक्स बराबर आ जाएगा five plus three lambda, Y बराबर आ जाएगा two plus two lambda, Z बराबर आ जाएगा माइनस फोर माइनस आठ लैम्डा। सभी जगह से लैम्डा का मान निकालो, लैम्डा बराबर क्या आ जाएगा x minus five upon three, यहाँ पर आ जाएगा लैम्डा बराबर y minus two upon two, यहाँ पर आ जाएगा लैम्डा बराबर z plus four upon minus का आठ, माइनस फोर इस साइड है प्लस का माइनस आठ नीचे आ गया। लैम्डा सभी के बराबर कर दो, सभी लैम्डा है, तो x minus three बरा, x minus five upon three, y minus two upon two और z plus four upon minus आठ। ये रेखा का कार्तीय समीकरण आ गया, रेखा का कार्तीय समीकरण। बात क्लियर भाई? ये रेखा का क्या आ गया, कार्तीय समीकरण आ गया। छठा नंबर एग्जाम्पल दिया गया था हमें, रेखा पर स्थित एक बिंदु और रेखा के समांतर जब सदिश पता होता है तो रेखा का सदिश रूप और कार्तीय रूप का हमें फार्मूला पता है। हमने डायरेक्ट सदिश रूप निकाला, उस सदिश रूप में आर वेक्टर की जगह हमने X I cap Y J cap Z K cap बस रख दो। जब भी आर वेक्टर की बात होगी यही मतलब है आर वेक्टर का, वो यहां रख दो, आंसर आ जाएगा। हम डायरेक्ट ये भी कर सकते थे कि हम सिंपल, हमें सर पता है कि इसका फार्मूला ये होता है कि x minus x one upon A, y minus y one upon B, z minus z one upon C.
Y minus y one upon b, z minus z one upon c. यही तो होता है कार्तीय रूप का फार्मूला। अभी स्टैंडर्ड रूप देखा हमने, यही होता है। आप चाहते तो सिंपल x1 की जगह सर हम यहाँ पे फाइव, ए की जगह हमारे पास तीन, y1 की जगह दो, b की जगह दो, z1 की जगह माइनस फोर तो माइनस माइनस प्लस, c की जगह माइनस आठ मतलब माइनस आठ, वही चीज तो यहां पर आई है। ऐसे भी कर सकते थे, तब करोगे ये काम जो हमने डायरेक्ट ऐसे बताया। कब करोगे? जब तुम्हारे पास क्वेश्चन एक या दो मार्क्स का, दो मार्क्स का क्वेश्चन हो तो भी कर देना, कोई दिक्कत नहीं कि सदिश रूप डालना ऐसे लिखना और उसका कार्तीय रूप आए तो भी ऐसे लिख देना। दो से ऊपर तीन मार्क्स का होता है, चार मार्क्स का होता है तो ऐसे करोगे, ठीक है। अगर टाइम हो तो बेसिकली ऐसे ही करना यार, हमें तो ऐसे ही सही लगता है, ऐसे किया जा सकता है क्योंकि बुक ने भी जो पैटर्न फॉलो किया वो यही फॉलो किया है, डायरेक्ट नहीं लिखा उन लोगों ने भी, ठीक है। यहां तक बात क्लियर है, कोई दिक्कत तो नहीं? बस मान रख के हमें वैसे ही तुलना करनी, बस तुलना कर दो, आंसर आ जाएगा। अब चलते हैं अगली बात करें अगर <coughs> इस पर आधारित एक चीज और सीख लेते हैं यहां से। जैसे अब रेखा का जो कार्तीय रूप है इसमें कुछ इंपॉर्टेंट बात समझ लेते हैं, इस पर डायरेक्ट एक दो क्वेश्चन बनते हैं। जैसे रेखा का कार्तीय रूप क्या लिखते हो, मैं एक बार लिख देता हूं सर। रेखा का कार्तीय रूप का जो स्टैंडर्ड फॉर्म है, मतलब मानक रूप है, x minus x one upon a, y minus y one upon b और z minus z one upon c, ये होता है। ये ए बी सी क्या होते हैं? दिक अनुपात जो समांतर सदिश होता है उसके, मतलब कि ए बी सी उसके जो गुणांक होते हैं आई जे के, x one y one z one क्या होते हैं? जो बिंदु दिया जाता है उस रेखा पर उसके निर्देशांक होते हैं। यही दो चीजें होती है, एक्स वाई जेड तुम्हें पता ही है, ये मानक रूप में है। अब मैं एक दो क्वेश्चन लिखता हूं, उससे हमें क्या करना होगा, रेखा के दिक अनुपात बताने होंगे और वो निर्देशांक ए बिंदु बताना होगा जो जिस बिंदु से रेखा जा रही होगी। सीधी बात ये समझो। एग्जाम्पल मैं कुछ क्वेश्चन लिखता हूं, अपने मन से लिख रहा हूं। जैसे पहला क्वेश्चन मैंने लिखा x plus five upon three equal to y minus y plus seven upon eleven z upon minus का ट्वेल्व। ये हमने क्वेश्चन लिखा। अब आपको क्या करना है, आपको बिंदु ए बताना है। मान लो क्वेश्चन ऐसा आता है कभी कभी, डायरेक्ट ऐसे रेखा का समीकरण दे देगा कि रेखा का कार्तीय समीकरण ये है, तो आपको बिंदु ए पूछ लेगा और क्या पूछ लेगा, और बी वेक्टर पूछ लेगा। मतलब इस रेखा के समांतर सदिश बताओ और इस रेखा पर स्थित वो बिंदु बताओ जिससे यह रेखा जा रही है। ये क्या है, बिंदु है जिससे यह रेखा जा रही है, उस रेखा का समीकरण लिखा है, और बी वेक्टर क्या है, उसके समांतर सदिश। वही चीज तो हमने लिखी कि ये ए बिंदु जिससे रेखा जा रही है, बी वेक्टर इसके समांतर सदिश। ये दो चीजें तुमसे पूछ देगा कभी कभी। जैसे एक क्वेश्चन ये लिखा मैंने, एक और लिखता हूं, थोड़ा सा टफ बनाने की कोशिश करता हूं। जैसे क्वेश्चन है three x plus five upon minus two equal to y upon five equal to z minus three upon eleven. इसमें भी यही बताना है, बिंदु ए और बी वेक्टर।
देखो बिंदु ए निकालने में कोई समस्या नहीं है। स्टैंडर्ड फॉर्म क्या है, x minus x one, y minus y one, z minus z one. आप जो भी ऊपर लिखा है, जैसे x माइनस एक्स वन लिखा है, इसको इक्वल टू जीरो कर दो, y माइनस वाई वन लिखा है इसको इक्वल टू जीरो कर दो, z माइनस जेड वन लिखा है इक्वल टू जीरो कर दो। इनको ऊपर वालों को इक्वल टू जीरो करके जो मान आते हैं एक्स वाई जेड के, वही हमारे पास उस बिंदु के निर्देशांक होते हैं। सीधी बात ये, ठीक। X minus x one equal to zero मतलब x बराबर एक्स वन। तो सिंपल बिंदु ए के निर्देशांक कैसे निकालेंगे, वो सर आराम से निकालाएंगे। x plus five equal to zero करोगे, फाइव को उस साइड भेजा मतलब माइनस फाइव आ जाएगा, ठीक, यही तो आएगा। इसको हटा देते हैं पहले, हाँ माइनस फाइव आ जाएगा। इसको इक्वल टू जीरो करोगे माइनस सेवन आ जाएगा। इसको इक्वल टू जीरो करोगे तो z बराबर जीरो करोगे, z है, z बराबर जीरो मतलब केवल जीरो आ जाएगा। जो नहीं लिखा मतलब कि उसके साथ गुणांक क्या है, या y माइनस जीरो भी लिख सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत नहीं, तो जीरो आ जाएगा। ऐसे ही याद रखो इसको इक्वल टू जीरो करने पर, बस ऊपर जो लिखा उसको इक्वल टू जीरो कर दो, तो इसको इक्वल टू जीरो माइनस फाइव, इसको इक्वल टू जीरो माइनस सेवन, इसको इक्वल टू जीरो जीरो। दिक अनुपात कैसे लिखते हैं, दिक अनुपात सर सिंपल, ये तीन ग्यारह और माइनस, मतलब ये दिक अनुपात होते हैं, और इन्हीं को जो वेक्टर फॉर्म में लिख देते हैं तो वो वेक्टर भी होता है। तो तीन ग्यारह माइनस बारह क्या होते हैं, दिक अनुपात। तो बस इसके साथ क्या लगा दो, आई कैप जे कैप प्लस का ग्यारह जे कैप माइनस का बारह के कैप। ये सिंपल हमारे पास बिंदु ए आ गया और ये हमारे पास वेक्टर बी आ गया, कोई दिक्कत नहीं, लिख सकते हैं ना। इसको इक्वल टू जीरो करो, इसके साथ आई जे के लगा दो, आराम से आंसर आ जाता है। थोड़ी समस्या यहां क्रिएट होगी, हमेशा हमें क्या देखना है कि जो ये देखो एक्स वाई जेड है ना, इसका गुणांक हर जगह वन है। यहां पर गुणांक देखो तीन हो गया, कभी माइनस दो हो जाएगा, कभी कुछ हो जाएगा। तो देखो बिंदु रखने में तो कोई दिक्कत नहीं, बिंदु तो तुम ऐसे ही निकालोगे, इसको इक्वल टू जीरो करोगे, इसको इक्वल टू जीरो करोगे, इसको इक्वल टू जीरो करोगे, तो इसको इक्वल टू जीरो करके इन सभी को इक्वल टू जीरो करके आप बिंदु तो निकाल लोगे। क्या निकलेगा बिंदु, three x plus five equal to zero करोगे तो माइनस का फाइव अपॉन थ्री, पहला बिंदु क्या आ जाएगा, इसको equal to zero minus five upon three. दूसरा वाई बराबर जीरो मतलब जीरो, जेड माइनस थ्री बराबर जीरो बराबर थ्री, ये तो बिंदु आ गए। बस ऊपर वालों को इक्वल टू जीरो करो, बिंदु आ जाएंगे। सदिश निकालने में दिक्कत होगी जब आप बी वेक्टर निकालोगे। कैसे, आपको पता है कि एक्स के साथ गुणांक हमेशा वन होता है, वाई के साथ भी वन, जेड के साथ भी वन। तो आप अगर डायरेक्ट तुमने minus two i cap, five j cap और ग्यारह के कैप ऐसे लिख दिया, जैसे यहां पर मैंने लिख दिया था, आई जे के लगा दिया था, क्यों? क्योंकि एक्स वाई जेड के गुणांक वन थे, तब आप आराम से लिख सकते हो। वन के अलावा कुछ भी है, अगर सिंपल यहां माइनस भी अगर लग गया है ना, तो भी माइनस को तुम्हें हटाना होगा। माइनस का दो लिखा है तो माइनस दो हटाना पड़ेगा, माइनस भी लगा है तो भी तुम उस माइनस को हटाओगे, सीधी बात ये। अब यहां पर क्या लगा है, थ्री, तो थ्री को कैसे हटाओगे, आप यहां से कुछ ना करो, थ्री कॉमन ले लो। मैं इसको पहले लिख के दिखाता हूं कैसे लिखोगे इसको। थ्री तुमने यहां से कॉमन लिया तो यहां से हो जाएगा x plus five upon three minus two. बस हमने क्या किया, ऊपर वाले से थ्री कॉमन ले लिया, y की कोई दिक्कत नहीं, z माइनस थ्री।
ठीक, कोई दिक्कत नहीं। अब थ्री को तुम नीचे भेज दो, हम नीचे भेज सकते हैं ना, माइनस टू बाई थ्री लिख दो इसको, इसको थ्री को नीचे भेज दो, थ्री ऊपर ही तो जाएगा ऐसे, तो माइ थ्री को कहाँ भेज दिया, माइनस टू बाई थ्री। ये हमारे पास हो गया वाई अपॉन फाइव बराबर हो गया z minus three upon eleven. अब तुम लिख दो, क्योंकि x का गुणांक भी वन है, y का गुणांक भी वन है, z का गुणांक भी वन है। अब तुम क्या लिख दोगे, अब तुम b वेक्टर डायरेक्टली लिख सकते हो, जो माइनस टू बाई थ्री है इसको लिखा रहने दो, इसके साथ i cap plus five j cap plus ग्यारह के कैप, ये हमारे पास इसका डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। ठीक, अब आप इसके साथ आई जे के लगा दोगे तो आपके पास क्या हो जाएगा, इस बात का डायरेक्ट आंसर हो जाएगा। बात क्लियर हुई सभी को? ये कभी कभी क्वेश्चन पूछ देता है, अपनी बुक में नहीं दे रखा है, मतलब ncert में तो नहीं दिया है, लेकिन बोर्ड ने कभी कभी ये क्वेश्चन पूछे हैं, इसलिए मैंने ये क्वेश्चन करा दिया। डिफरेंट डिफरेंट और अलग अलग बुक्स जो है उनमें वहां पर दिए भी हैं ये क्वेश्चन, तो इसलिए आप इनको देखकर दिक अनुपात और दिक कोसाइन लिख सकते हो। बस छोटी सी बात है, याद रखना कि रेखा का जो व्यापक रूप होता है वो इस प्रकार का होता है, एक्स वाई जेड गुणांक वन होने चाहिए, तब एबीसी आप लिखोगे जब एक्स वाई जेड का गुणांक वन होगा। बिंदु निकालने में कोई दिक्कत नहीं, ऊपर जीरो कर दो, नीचे ऊपर जीरो, ऊपर जीरो कर दो तो बिंदु आ जाएगा। ठीक है, चले आगे। अब आगे अगर हम बात करें, ये तो हमारे पास बेसिक सी बात हो गई। अब हमें किसी रेखा का कार्तीय समीकरण लिखना, जैसे छठा क्वेश्चन है, इसी में कुछ नए नए क्वेश्चन करते हैं, 11.2 के ही क्वेश्चन कर रहे हैं। अब जो छोटी छोटी चीजें हैं उनकी बात कर लेते हैं। उस रेखा का कार्तीय समीकरण ज्ञात कीजिए है हमें जो बिंदु माइनस दो, चार और माइनस पांच से होकर जाता है। अच्छा, एक हमें रेखा का समीकरण ज्ञात करना है, मैं फिगर बनाता हूं ताकि स्पष्ट रहे। किससे जा रहा है, वो बिंदु उसका दिया गया है, बिंदु दिया गया है मतलब वही बिंदु ए दिया गया है, माइनस दो, चार, माइनस पांच, इस बिंदु से जा रहा है और इस रेखा के समांतर है। अच्छा, इस बार जो हमारे पास समांतर सदिश दिया गया है वो कुछ अलग टाइप का दिया गया है, जैसे हम बी वेक्टर दिखते थे, अब यहाँ पे कार्तीय रूप में दिया गया है। इस बार कैसा दिया गया है, कार्तीय रूप में, x upon three y minus four upon five equal to z plus eight upon six. क्या दिया गया है, एक रेखा दी गई, इस रेखा पर स्थित एक बिंदु दिया गया और इसके समांतर एक रेखा दी गई है। अब ठीक, वैसे सदिश नहीं दिया गया, इस रेखा के समांतर एक रेखा ही दे दी गई है, सदिश नहीं दिया गया। क्या होता था अभी तक, इस इस रेखा के समांतर एक सदिश देता था तो हम डायरेक्ट यहाँ पे यूज कर लेते थे, ये बी वेक्टर देता था। अब इसने इस रेखा के समांतर एक रेखा ही तुम्हें दे दी है कि x plus three upon three y minus four upon five z plus eight upon six. अब कैसे निकालोगे, देखो बात समझो, हमें क्या निकालना है, कार्तीय समीकरण ही निकालना है। तो कार्तीय समीकरण कैसे निकलेगा, देखो कार्तीय समीकरण का हमारे पास जो व्यापक फार्मूला होता है वो होता है x minus x one upon a y minus y one upon b z minus z one upon c. आसान है यार एकदम। X one y one z one तुम्हें दिया गया है, x one comma y one comma z one, जो बिंदु ए के निर्देशांक हैं वही तो x one y one z one होते हैं। क्या है, माइनस दो, फोर, माइनस फाइव, ये तो डायरेक्टली रख देंगे, कोई दिक्कत नहीं। एबीसी कहाँ मिलेगा, अरे तीन पांच छह क्या है, ये दिक अनुपात ही तो दिए गए यार। अरे जो ये हमारे पास ये वेक्टर बी ही तो होता है, तीन ग्यारह माइनस बारह, जब इसको हमने स्टैंडर्ड फॉर्म में ले लिया माइनस दो बटे तीन पांच और ग्यारह, ये क्या होते हैं, ये बी वेक्टर तो होता है जो उसके समांतर सदिश होता है।
अगर तुम्हें ये दिया गया है तो तुम बी वेक्टर डायरेक्टली लिख सकते हो, क्या हो जाएगा three i cap five j cap plus का सिक्स के कैप। बस क्या बात ध्यान रखनी है, पहली बात एक्स वाई जेड के गुणांक यहाँ पे वन थे तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो। अगर यहाँ पे घुमाने की कोशिश करेगा तो इस प्रकार का फॉर्मेट दे देगा, ऐसी कुछ दे देगा कि इस रेखा के समांतर। फिर आप A B C B vector कैसे लिखोगे, जब आप तक स्टैंडर्ड फॉर्म में नहीं लाओगे तब तक बी वेक्टर नहीं लिख सकते। तो बी वेक्टर तब लिख पाओगे जब इसको स्टैंडर्ड फॉर्म में लाओगे। अब यहाँ पे डायरेक्टली स्टैंडर्ड फॉर्म दिया, सिंपली दिया तो हमने लिख लिया। तो बी वेक्टर हमें क्या दिया, सॉरी ये हमें डायरेक्टली हमें यहाँ पर यही दिया हुआ था तो हमने बी वेक्टर लिख लिया। एक्स वाई जेड तुम्हें पता है, सभी की वैल्यू रख दो, आंसर आ गया। एक्स माइनस एक्स वन की वैल्यू माइनस टू प्लस हो जाएगा ये, ए हमारे पास थ्री है, वाई माइनस वाई वन हमारे पास फोर है, बी की वैल्यू हमारे पास कितनी है पांच, जेड माइनस जेड वन हमारे पास है प्लस फाइव हो जाएगा, सी हमारे पास कितना अच्छा है, आंसर हो गया। कुछ नहीं था क्वेश्चन में, फर्जी था। कर सकते हैं ना, किसी को कोई समस्या हो तो बताओ भाई, यहां तक किसी को कोई दिक्कत तो नहीं? चले आगे। ये हमारे पास हो गया रेखा का कार्तीय समीकरण। थोड़ा स्लो चल रहा है, ज्यादा कंफ्यूज ना होना, ज्यादा बड़ी एक्सरसाइज नहीं है। पहले समतल वाला पार्ट था तो बहुत लेंदी होता है, इसलिए मैं डिटेल में चल रहा हूँ कि अगर किसी को थोड़ा भी वो दिक्कत हो तो वो वन शॉट के माध्यम से ही उसको सारी चीजें समझ में आ जाए। अगर उसने डिटेल में लेक्चर नहीं देखे होंगे, अगर वन शॉट अगर मन से देख लेगा ना तो क्वेश्चन गलत नहीं करके आएगा, क्वेश्चन कराएगा वो सही से आराम से, ठीक है, वो आराम से कराएगा, क्योंकि मैं लॉजिक के साथ ही चल रहा हूँ। तो किसी को ज़्यादा स्लो लग रहा हो तो भाई थोड़ा सा आप फास्ट करके देख लेना, रुक के देख लेना, फिर फास्ट करके देख लेना, लेकिन इसी हिसाब से चलेंगे ताकि सभी को क्लियर हो जाए, एक एक बच्चे को अच्छे से समझ में आ जाए। कोई ऐसा नहीं रहे कोई ये ना कहे कि सर मुझे ये चीज़ क्लियर नहीं हुई। किसी को कोई चीज़ क्लियर ना हो तो एक बार बैक करके थोड़ा सा देख लेना, सारी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी, ठीक है। अब इसके बाद अपना अगला टॉपिक स्टार्ट होता है दो रेखाओं के मध्य कोण का। दो रेखाओं के बीच अगर तुम्हें कोण निकालना है, ठीक है, तो मान लो कोई दो रेखाएं हैं, कैसी भी हो सकती है। एक रेखा हमने ये मान ली, इस रेखा का अगर हम सदिश रूप लिखना चाहें तो लिख सकते हैं ना, अब तो लिख सकते हैं R vector equal to A one vector plus lambda B vector, B one vector, ठीक। हमने मान लिया कि एक ये हमारे पास है, ये हमारे पास कोई एक रेखा है, एक रेखा कैसी भी हो सकती है, मान लो ये है, वो देखो कोई रे, ये रेखा है, इसको हम ऐसा करते हैं, इसको ऐसे, मतलब थ्री डी में है रेखा एक्चुअल से, कैसी रेखा है, एक पेन है क्या अपने पास, हाँ है, मतलब कुछ ऐसा सिनेरियो है कि एक रेखा तुम्हारे पास ऐसी पड़ी है, एक ऐसी पड़ी थ्री डी में। अब इनके बीच कोण कैसे निकलेगा, इसको पास पास ले आएंगे या इनके समांतर सदिश ले लेंगे, तो वो इनके बीच कुछ कोण ही बना रहे होंगे, ऐसे हम देख सकते हैं ना, जैसे ऐसे है, लेकिन आप ऐसे देखोगे तो इनके मध्य कुछ ना कुछ कोण बनना है ना ये, तो वही एक प्रकार से कोण की हम बात कर रहे हैं। डिटेल में ज्यादा नहीं जाते हैं क्योंकि मैंने बताया हुआ है डिटेल में, अभी फार्मूले पे चलते हैं। एक हमारे पास रेखा ये है, दूसरी रेखा मान लिया ये है, आर वेक्टर बराबर A two vector plus mu B two vector.
थोड़ा सा चेंज कर दिया, ये a1 a2 ये बिंदु अलग अलग है, b1 b2 जो समांतर सदिश है वो अलग अलग है, लैम्डा म्यू दोनों कांस्टेंट है, अलग अलग है। लैम्डा म्यू, लैम्डा में तो कंफ्यूजन नहीं, लैम्डा बिलोंग्स टू आर है, वही लैम्डा है, लैम्डा बिलोंग्स टू आर जो हमने समांतर संरेख वाली कंडीशन में पढ़ा था, वही lambda, lambda belongs to R है, कोई भी वास्तविक मान हो सकता है। यहाँ पे लैम्डा रख दिया, यहाँ पे म्यू रख दिया। इन दोनों के मध्य तुम्हें अगर कोण निकालना है तो डायरेक्ट फार्मूला होता है कॉस थीटा बराबर b one vector dot b two vector upon mod of b one vector और मॉड ऑफ b2 vector. ये फार्मूला होता है, सिंपल सा फार्मूला है, फार्मूला याद रखो, क्वेश्चन हो जाएगा आपसे, कोई दिक्कत नहीं। B one vector B two vector mod of B one mod of B two. Actual में होता क्या है, दो रेखाओं के मध्य जो कोण होता है उनके दो ये जो समांतर सदिश होते हैं ना, B one vector B two vector, B two B one B two क्या होते हैं, उनके रेखा के समांतर सदिश। तो बी वन और बी टू के मध्य जो एक्चुअल में कोण होता है वही इन दोनों रेखाओं के मध्य कोण होता है, जो एक्चुअल डेरिवेशन में आता है। मैंने वो कराया हुआ है कि इन बी वन वेक्टर और बी टू वेक्टर के बीच जो कोण होता है वही हमारे पास उस रेखा के बीच का कोण मानते हैं। उसी लिए कॉस थीटा, देखो बी वन बी टू की बात होती है, ए वन ए टू की कोई बात नहीं होती, सिंपल बी वन बी टू की बात होती है कि इन समांतर सदिशों के मध्य जो कोण होता है वही हमारे पास रेखा के बीच का कोण होता है, कॉस थीटा बराबर ये फार्मूला होता है। ठीक, इसमें दो कंडीशन है, एक समांतर की और एक लंबवत की। अगर दो रेखाएं समांतर है, समांतर की शर्त यह है, दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है। समांतर रेखा की शर्त के लिए, समांतर रेखा के लिए शर्त यह है कि a one upon A two बराबर होगा b one upon B two के बराबर होगा c one upon C two के, ये बात याद रखनी है। दूसरी लंबवत की रेखाएं समांतर हैं, अगर सीधी बात ये समझो, ठीक, मतलब इसको अगर हम कुछ लिख लें, ठीक है, ये मान लो रेखाएं समांतर है, लंबवत है, लंबवत रेखा की बात करें, लंबवत रेखाएं हैं मान लो, ठीक, लंबवत रेखाएं हैं, तो इनके बीच की कंडीशन होती है A one A two plus B one B two plus C one C two. मैं डेरिवेशन यहाँ नहीं करा रहा हूँ, बट ये दोनों बहुत इंपॉर्टेंट है, इससे बहुत सारे क्वेश्चन लगेंगे, याद रखना। समांतर की कंडीशन ये होती है, दो रेखाएं समांतर, A one upon A two बराबर है B one upon B two के बराबर है C one upon C two. अगर दोनों रेखाएं लंबवत, ए वन ए टू बराबर होगा बी वन बी टू के बराबर होगा सी वन सी टू के, अरे A one A two plus B one B two plus C one C two equal to zero होने वाला है। ये हमारे पास दो रेखाओं के मध्य कोण और रेखाओं के समांतर और लंबवत होने की कंडीशन है। ठीक है, अब इस पर हम क्वेश्चंस की बात करते हैं। क्वेश्चन कैसे हैं? क्वेश्चन बहुत आसान होते हैं, फर्जी क्वेश्चन होते हैं। देखो, आपको दो रेखाओं के दिए गए, रेखा युग्म, रेखा युग्म मतलब दो रेखाएं। कभी कभी किसी क्वेश्चन में कैसे लिखा होगा, किसी किसी के बुक में ऐसे दिखाएगा, ये L1 है, ये L2, ऐसे डैश डैश लगा देगा। मतलब यह है कि एक L1 रेखा है, एक L2 रेखा है। L मतलब कि लाइन, रेखा की बात कर रहा है। एक रेखा ये दी गई है, एक रेखा हमारे पास ये दी गई, दोनों के मध्य कोण निकालना है। अच्छा, ये रेखा किस रूप में दी गई दी गई है, देखो ध्यान से, किस रूप में दी गई है सर? ये रेखा जो दी गई है वो एक्चुअल में हमें ऐसे दी गई है, आर वेक्टर बराबर A vector plus lambda B vector, ये दी गई है आर वेक्टर बराबर ए वेक्टर प्लस का म्यू बी वेक्टर, या इसको ए वन मान लो, इसको बी वन, इसको ए टू, इसको बी टू, यही तो दिया गया है यार। आर वेक्टर बराबर ए वन प्लस लैम्डा, मतलब किसी रेखा के स्थित को, किसी बिंदु से जाने वाली रेखा और उसके समांतर रेखा का समीकरण जो होता है वो ऐसे ही तो लिखते थे, उसी रूप में तुम्हें रेखाएं दी गई हैं। तुम्हें क्या चाहिए, केवल बी वन बी टू, ये बी वन है ये बी टू है, और इसी से किसी चीज से लेना देना नहीं है। क्वेश्चन जितना देखने में बड़ा होगा उतना क्वेश्चन ये आसान होने वाला है। आप डायरेक्ट यहां से बी वन वेक्टर लिखो, बी वन वेक्टर हमारे पास कितना है, सीधा लैम्डा के अंदर जो ये लिखा हुआ है आई टू जे प्लस का टू के, ठीक। बी टू वेक्टर लिखो, बी टू वेक्टर कितना है, थ्री आई, ये बी टू वेक्टर है, टू जे और प्लस का six K. Simple of mod of B one निकाल लो, अंडर रूट के अंदर one plus four plus four मतलब कि रूट नाइन मतलब कि थ्री। बी टू वेक्टर निकाल लो, नौ चार छत्तीस उनचास मतलब कि सात। बी वन बी टू आ गए। अब आंसर रख लो, फार्मूला पता है, दो रेखाओं के मध्य कोण का होता है कॉस थीटा बराबर B one vector dot B two vector upon mod of B one mod of B two. मैं डायरेक्ट बी वन बी टू का गुणा कर रहा हूं, तीन तीन गुणे एक, यही तो होगा, तीन गुणे एक तो तीन आ जाएगा सीधा, दो दूना चार तो यहां से हो जाएगा तीन एकम तीन प्लस दो दूना चार प्लस छह दूना बारह, और बटे में mod of B one mod of B two क्या आया है, तीन गुणे सात, अरे भाई हट जा, तीन गुणे सात, तो सिंपल कॉस थीटा बराबर आ जाएगा बारह चार सोलह तीन उन्नीस बटे सात त्रिक इक्कीस, थीटा बराबर आ गया कॉस इनवर्स उन्नीस बटे सत्रह ए इक्कीस। That's your answer, बस कुछ नहीं करना है। डायरेक्ट आप क्वेश्चन देखोगे, बी वन बी टू लिखोगे, दोनों का मॉड निकाला, कॉस थीटा बराबर B one dot B two upon mod of B one mod of B two, दोनों का गुणा कर लो, तीन एकम तीन, दो दूना चार, छह दूना बारह, बारह और चार सोलह, तीन उन्नीस हो जाएगा, और उन्नीस बटे इक्कीस सीधा हमारे पास थीटा बराबर कॉस इनवर्स उन्नीस बटे इक्कीस हो जाएगा। ये किस रूप में दिए गई थी रेखा, ये दोनों रेखाएं सदिश रूप में दी गई थी, तो आपको B one B two directly ऐसे दिख गए, कोई दिक्कत नहीं। अच्छा अगर कार्तीय रूप में दी जाएगी तब, ये तो हो गया, कोई दिक्कत नहीं यहाँ तक ना। अगर कार्तीय रूप में दोनों रेखाएं दी जाए तब बी वन बी टू कौन से लिखोगे, तब भी तो लिख लोगे यार। ये क्या होता है ऊपर, ये क्या होता है, ये सर होते हैं बिंदु, वो जो बिंदु से जा रही होती रेखा X one Y one Z one, और ये क्या है तीन पांच चार, ये हमारे पास अभी तो हमने ये देखा है, तभी तो ये सिखाया तुम्हें यार। ये किस लिए सिखाया था कि आप बी वेक्टर आराम से लिख सको, बी वेक्टर इसमें निकालना सबसे इंपॉर्टेंट काम है, बी वेक्टर आराम से लिख सको। अब यहां से बी वेक्टर लिख लेंगे और बी वेक्टर मिल गया तो कोण मिल जाएगा। बी वेक्टर कैसे मिलेगा, बस इनके साथ आई जे के लगा दो। बी वन वेक्टर पहली रेखा से थ्री आई के फाइव जे और फोर के, ये बी वन वेक्टर हो गया। अगर एक्स वाई जेड के गुणांक में कुछ लगा होता, वन ना होके कुछ और होते तो हमें बनाना पड़ता पहले, फिर हम बी वेक्टर लिखेंगे। इससे ज्यादा क्या डिफिकल्ट बनाएगा इसमें, अपनी बुक में तो ऐसा डिफिकल्ट दे भी नहीं रखा, बहुत ज्यादा बनाएगा भी एग्जामिनर गुस्से में हुआ मान लो, तो यहां पर क्या करेगा, मान लो माइनस टू एक्स लिख देगा, माइनस फाइव वाई लिख देगा, ताकि आप थोड़ा सा उसमें दिमाग लगाओ। तब आप क्या करोगे, पहले यहां से माइनस टू कॉमन लोगे, फिर माइनस फाइव कॉमन लोगे, एक्स वाई जेड के गुणांक वन बनाओगे, फिर बी वेक्टर लिख दोगे। करना वही काम है, पर हम लोगों को तो पूरा कॉन्सेप्ट क्लियर है ना यार। बी टू वेक्टर क्या हो जाएगा, आई कैप जे कैप और टू के कैप, यहां पर भी एक्स वाई जेड गुणांक वन आई जे टू के। अब तुम फिर से mod of B one mod of B two निकाल दो, नौ पच्चीस और सोलह कितना हो जाएगा, पच्चीस और दस चौंतीस हो जाता है ना, हम्म चौंतीस रूट पचास हो जाएगा ना। अरे छह पांच ग्यारह और नौ बीस, तीन, तीन पांच, ठीक है। मॉड ऑफ बी टू ये हो जाएगा वन वन और फोर, मतलब कि रूट सिक्स। फिर से वही बात, cos theta, cos theta question जितना बड़ा होगा उतना ही आसान होगा ये क्वेश्चन। कॉस थीटा फार्मूला लिख देना भाई, पहले जो चीजें लिख सकते हो वो तो लिख ही लेना। Mod of B one vector, mod of B two vector, B one dot B two कर दो, तीन पाँच चार दूना आठ। Mod of B one vector हमारे पास कितना हो जाएगा, ये रूट पचास हम निकाल चुके हैं, ये हम निकाल चुके हैं रूट छः, कॉस थीटा बराबर आ जाएगा पाँच तीन आठ और आठ सोलह, पचास और छः कितना हो, छः पंचे तीस, तीन सौ हो जाएगा ना, हाँ तीन सौ, रूट तीन सौ हो जाएगा। तीन सौ में क्या कर सकते हो, तीन सौ किसका होता है, इसको हम लिख सकते हैं टेन रूट थ्री लिख सकते हैं, बहुत ज़्यादा जितना सॉल्व हो सकता है उतना लिख लो। टेन रूट थ्री लिख सकते हैं ना, दस दाम सौ गुणे तीन रूट थ्री हो जाएगा, दो अट्ठी सोलह और दो पंचे तीस, तो थीटा बराबर सीधा मैं लिख देता हूँ कॉस इनवर्स, जितना सॉल्व हो जाए भाई उतना कर देना, आठ बटे पांच रूट थ्री, ये तो नहीं सिखाना पड़ेगा ना, ये आंसर हो जाएगा। थीटा बराबर आ जाएगा कॉस इनवर्स आठ बटे पांच root three, that's your answer. अब देखो सदिश रूप में दिया जाए तो भी रेखाओं के मध्य कोण निकाल लोगे, कार्तीय रूप में दिया जाए तो भी निकाल लोगे, दो ही रूप है तुम्हारे पास, तीसरा कोई रूप नहीं है, तो आराम से आप रेखा दोनों रेखाओं के मध्य कोण निकाल लोगे। यहां तक बात क्लियर। एक इसका विविध में क्वेश्चन दिया गया, पहला क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है क्वेश्चन, जैसे ये क्वेश्चन की अगर हम बात करें, इस क्वेश्चन में अगर बात करी जाए तो कह रहा है कि उन रेखाओं के मध्य कोण ज्ञात कीजिए जिनके दिक अनुपात ए बी सी और B minus C, C minus A और ए माइनस बी है।
अब कोण इसमें भी हमें ज्ञात करना है, जैसे पिछले क्वेश्चन में हमने कोण ज्ञात किया तो डायरेक्ट हमें रेखाओं के समीकरण दिए थे, यहां पर भी रेखा का समीकरण दिया था सदिश रूप में दिया था, यहां पर भी दिया था कार्तीय रूप में दिया था। अब उसने दिक अनुपात दे दिए और हमें यूज किसका करना होता है समीकरण निकालते समय, दिक अनुपात का। ये विविध विविध का पहला क्वेश्चन है, बहुत प्यारा क्वेश्चन है, मतलब इसमें कुछ नया सीखने को हमें मिलता है। जैसे कि हमें जरूरत किसकी पड़ती है कोण निकालने में, फार्मूला होता है B one B two mod B one mod B two, मतलब बी वन और बी टू की। और बी वन बी टू होते क्या है, दिक अनुपात ही तो होते हैं। ये देखो, ये हमारे पास दिक अनुपात है, ये दिक अनुपात है, इन्हीं से हमारे पास सदिश बनता है, तो वो बी वन बी टू हो जाते हैं। ये हमारे पास बी वन बी टू क्या है, ये B one B two direct इसमें दिख रहा होता है, और अगर इससे दिक अनुपात देखने हो तो एक दो दो तीन दो छह इसके दिक अनुपात होते हैं। तो यहां से डायरेक्टली हमें जब दिक अनुपात दे दिए गए हैं तो दिक अनुपात से हम क्या कर सकते हैं, बी वन बी टू लिख सकते हैं। पहली रेखा के दिक अनुपात क्या दिए गए, ए कॉमा बी कॉमा सी, ये दिए गए। तो अगर इससे हम बी वन वेक्टर लिख लें, ये हमारे पास क्या है, दिक अनुपात लिख लो, दिक अनुपात, ये हमें क्वेश्चन में गिवन है। तो बी वन वेक्टर कितना आ जाएगा, ये हमारे पास आ जाएगा A I cap B J cap और सी के कैप। ऐसे ही बी टू वेक्टर कितना आ जाएगा, बी टू वेक्टर हमारे पास आ जाएगा, दूसरी रेखा के दिक अनुपात जो दिए गए वो लिख लेते हैं। दूसरी रेखा के दिक अनुपात हमारे पास क्या दिए गए हैं, B minus C, C minus A और ए माइनस बी, ये हमारे पास दूसरी रेखा के दिक अनुपात दिए गए। दोनों दिक अनुपात हैं आपके पास, दोनों से आपको वेक्टर मिल जाएंगे। ये बी टू वेक्टर यहां से हमें मिलेगा, बी टू वेक्टर यहां से क्या हो जाएगा, सबके साथ आई दिक अनुपात जब दिए गए तो कोई समस्या ही नहीं है, सिंपल आई जे कैप लगाना है बस, C minus A J cap और A minus B K cap, ये हमारे पास बी वन और बी टू मिल गए। अब बी वन बी टू मिल गए तो फार्मूला है, डायरेक्ट फार्मूला है, फार्मूला लगाओ आंसर पाओ। कॉस थीटा बराबर फार्मूला होता है B one vector dot B two vector upon mod of B one vector और mod of B two vector. Mod वैसे हमें पहले ही निकाल लेना चाहिए था, चलो कोई नहीं, डायरेक्टली रख लेते हैं यहाँ से। देखो अब यहाँ से रखते हैं, मैं यहीं पे रख रहा हूँ, कॉस थीटा बराबर हो जाएगा, मैं सभी की वैल्यू रख देता हूँ। बी वन वेक्टर हमारे पास क्या है, ये बी वन वेक्टर है, ये बी वन वेक्टर हो गया, इसके साथ डॉट प्रोडक्ट होगा किसका, डॉट प्रोडक्ट होगा हमारे पास बी टू वेक्टर का। मैं डायरेक्ट कर देता, क्या है कोई ये लिखना, देखो आई का आई के साथ, जे का जे के साथ, क्या करना है, देखो ए का इसके साथ, आई वाला आई के साथ, तो ए इंटू हो गया B minus C plus B into हो गया C minus A, B into हो गया सी माइनस ए, के का के के साथ, सी इंटू हो गया A minus B, C into हो गया ए माइनस बी, ठीक। और बटे में हमारे पास है मॉड ऑफ बी वन और mod of B two. Mod of B one का मतलब क्या है, यहां से हो जाएगा ए स्क्वायर प्लस का बी स्क्वायर प्लस का सी स्क्वायर, और ये हमारे पास हो जाएगा बी माइनस सी का होल स्क्वायर बी टू का मॉड बी माइनस सी का स्क्वायर, सी माइनस ए का स्क्वायर और प्लस ए माइनस बी का। जो आ रहा है उसको लिख लो, गंदा सा बनना है कोई दिक्कत नहीं, बनने तो जो बनना है। अभी देखना क्वेश्चन कितना आसान हो जाएगा। ऊपर आप गुणा करो, खोलो एक बार, कॉस थीटा बराबर क्या हो जाएगा सर, कॉस थीटा बराबर यहां से हो जाएगा, मैं गुणा करता हूं A B minus A C, ठीक, B C minus A B plus A C minus B C, B C से बी सी गया, ए बी से ए बी गया, ए सी से ए सी गया, नीचे कुछ भी हो, नीचे कुछ भी हो भाई लिख देते चलो एक बार हम, ऊपर जीरो हो जाएगा, A square B square C square तो ऊपर हो गया, ये हमारे पास हो गया C minus B minus C का स्क्वायर, सी माइनस ए का स्क्वायर प्लस ए माइनस बी का स्क्वायर। ऊपर वाला जब जीरो हो गया तो सिंपल हमारे पास नीचे कुछ भी हो वो जीरो हो जाएगा, थीटा बराबर आ जाएगा 90 डिग्री। दोनों रेखाओं के मध्य 90 डिग्री का कोण है। कॉस 90 की वैल्यू हमारे पास क्या होती है, जीरो होती है, इसलिए सिंपल हमारे पास 90 डिग्री आ गया। बात क्लियर हो गई सभी को, कोई समस्या तो नहीं। मतलब कि इन रेखाओं की बात करें तो दोनों रेखाएं एक प्रकार से कैसी हो गई, लंब हो गई, 90 डिग्री का कोण हो गया तो दोनों रेखाएं एक प्रकार से परस्पर हमारे पास लंब है, ये भी हम बोल सकते हैं, ऐसी कोई दिक्कत की बात नहीं है। और लंब होने की कंडीशन भी हमें पता रहती है, लेकिन हमें कोण निकालना था तो ऐसे ही सही है, नहीं तो हम A one A two B one B two C one C two करके देखेंगे तो भी वैल्यू जीरो ही आ रही होगी। वही तो किया A one A two B one B two, यही तो किया है, A one A two B one B two C one C two. Simple हमारे पास दिख रहा है कि ये जीरो बन जाएगा, तभी परस्पर लंब होती है। थीटा की वैल्यू 90 डिग्री, वैल्यू हमारे पास क्या हो जाएगी, रेखाएं लंब हो जाएंगी। तो ये बेसिकली हमारे पास बात हो गई दो रेखाओं के बीच कोण पर आधारित क्वेश्चन की। ये विविध का क्वेश्चन था, अच्छा क्वेश्चन था, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, थोड़ा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन था। अब अगले टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगला टॉपिक है दो रेखाओं के मध्य न्यूनतम दूरी। अच्छा, यहां पर एक छोटी सी बात समझ लेते हैं। जब भी न्यूनतम दूरी बात होती है उसका मतलब होता है लंबवत दूरी, हमेशा याद रखना, क्योंकि देखो दो रेखाओं के बीच की दूरी तुम्हें निकालनी है, जैसे कि अभी तो थ्री में निकाल रहे हैं, तुम टू में भी निकालते हो। मान लो कोई भी दो रेखाएं हैं, मतलब इस तल पे कोई भी दो रेखाएं, तो हमेशा हम इसकी लंबवत दूरी लेते हैं। मतलब दूरी तो यहां भी हो सकती है, ये भी रेखाओं के बीच की दूरी है, ये भी हो सकती है, लेकिन हमेशा हम कौन सी लेते हैं, न्यूनतम दूरी, और न्यूनतम दूरी ही लंबवत दूरी होती है। बेसिकली क्या होता है, दोनों पर हम लंब डालते हैं और कोई बात नहीं है। तो दो रेखाओं के बीच दूरी का मतलब यही होता है कि उनके बीच की लंबवत दूरी, ठीक है, ये अंतर याद रखना। किसी क्वेश्चन में आ जाए दोनों के बीच की लंबवत दूरी ज्ञात करो तो मतलब वही है कि न्यूनतम दूरी ज्ञात करो, उसका डायरेक्टली फार्मूला है हमारे पास, उसके लिए हम यहाँ पर बात करेंगे। बेसिकली होता क्या है, हमारे पास दो प्रकार की रेखाएं होती हैं। यहाँ पर दो प्रकार की रेखाएं कौन सी होती है, एक होती है विषमतली रेखाएं, विषमतली रेखाएं, और एक होती है समांतर रेखाएं।
दो रेखाओं के मध्य हम दूरी ज्ञात करते हैं, एक हम विषमतली रेखाओं के बीच में हम दूरी ज्ञात करते हैं और एक हम समांतर रेखाओं के बीच दूरी ज्ञात करते हैं। देखो दोनों में अंतर स्पष्ट कर लो। विषमतली रेखाओं का मतलब है कि दोनों के तल अलग अलग होंगे। फॉर एग्जाम्पल, पेन कोई है अपने पास यहां पर, जैसे कि फॉर एग्जाम्पल ऐसे समझ लेते हैं। देखो मान लो एक रेखा तुम्हारे पास ये है, ये हमारे पास जो मार्कर है, और एक रेखा तुम्हारे पास ये माउस है, ये अलग तल पर है, ये अलग तल पर, ये एक रेखा ऐसी है, ये एक रेखा ऐसी है, ये तुम्हें दिख रहा है दोनों अलग अलग तल पे, ये तल अलग है और ये तल तुम्हें अलग दिख रहा है, क्योंकि थ्री डी में सिंपल समझ रहे हो ना, इस तल पे नहीं है। ये तो हमारे पास बोर्ड जो होता है वो तो दो विमी है ना, एक्स अक्ष बना दी, वाई अक्ष बना दी। यहां पर थ्री डी में तीन अक्ष है हमारे पास, एक्स वाई जेड, ऐसी एक रेखा पड़ी, एक ये पड़ी है। फिर अलग अलग तल पर अगर दो रेखाएं हैं तो इनको हम बोलते हैं विषमतली रेखाएं, अलग अलग तल पे। फिर इनके मध्य की दूरी हम यहां पर निकालते हैं, तो इनके बीच की दूरी, दो रेखाएं समांतर रेखाओं के बीच की दूरी। ऐसा ही हो सकता है कि हमारे पास क्या होंगी कि समांतर रेखाओं के बीच की दूरी जब होगी तो उस केस के लिए फार्मूला अलग होगा, और विषमतली रेखाएं होंगी उनके केस के लिए फार्मूला अलग होगा। दोनों का फार्मूला देख लेते हैं। पहले अगर हम बात करें विषमतली रेखाओं के बीच में कि दो विषमतली रेखाओं के बीच दूरी क्या होगी, मान लिया कि एक रेखा हमारे पास ये है और एक रेखा हमारे पास ये मान ली कि ये है, ठीक। पहली रेखा का समीकरण हम लिखते हैं आर वेक्टर इक्वल टू, आपको रेखा का समीकरण पता है सदिश रूप में जो हम लिखते हैं, A one vector plus lambda B one vector. दूसरा वेक्टर हमने लिखा है, दूसरे लाइन की इक्वेशन लिखी हमने, ये हमारे पास हो गई A two vector plus mu B two vector, समझ रहे हैं ना। ए वन ए टू क्या है, जिस बिंदु से वह रेखा जा रही होगी। बी वन बी टू क्या है, उनके समांतर सदिश। लैम्डा और म्यू कांस्टेंट पार्ट है, इसके लिए लैम्डा हमारे पास कांस्टेंट पार्ट है, इसके लिए म्यू कांस्टेंट पार्ट है। लैम्डा म्यू की जगह कुछ और भी लिख सकते हो, लेकिन बुक ने स्टैंडर्ड ये बना रखा है, तो लैम्डा और म्यू हम लेकर चलते हैं। तो लैम्डा और म्यू हमारे पास क्या हो गए, ये हमारे पास कांस्टेंट पार्ट हो गया। अब इनके बीच की तुम्हें दूरी ज्ञात करनी है, तो सिंपल हम क्या करते हैं, हमेशा लंबवत दूरी निकालते हैं, ये लंबवत दूरी ही हमेशा हम निकालते हैं। इसके लिए डायरेक्ट फार्मूला होता है, जब हमने डिटेल में लेक्चर पढ़े थे वहां मैंने इसका डेरिवेशन भी बताया था, तो इसका डायरेक्ट अभी हम फार्मूला लिख लेते हैं। फार्मूले पर ही क्वेश्चन आता है, डेरिवेशन नहीं पूछा जाता है, क्वेश्चन डायरेक्ट फार्मूले पर आते हैं। ये टॉपिक इतना आसान है कि सीधे क्वेश्चन आता है, मतलब फार्मूले पर ही क्वेश्चन आएगा और बहुत ज्यादा चांसेस है इन क्वेश्चन के, दो रेखाओं के मध्य कोण की या दो रेखाओं के मध्य की न्यूनतम दूरी की, और डायरेक्ट फार्मूले पर क्वेश्चन आता है, फार्मूला लगाओ आंसर आ जाएगा। ठीक है, थोड़ा फार्मूला देखने में गंदा सा होता है, बाकी कुछ नहीं है। फार्मूला होता है दूरी बराबर, दूरी हम निकाल रहे होते हैं तो फार्मूला होता है B one cross B two, ठीक, इसका डॉट प्रोडक्ट होगा A two minus A one, A two vector minus A one vector, और बटे में होता है mod of B one cross B two, ठीक, ये होता है। और पूरे का हम मॉड लगा देते हैं क्योंकि दूरी है इसलिए ये हमेशा धनात्मक होती है, इस वजह से हम पूरे का मॉड लगा देते हैं।
ये हमारे पास बेसिकली फार्मूला कि दूरी बराबर हमारे पास फार्मूला होता है B one cross B two. आपको सदिश गुणन निकालना आता है कि दो सदिशों का गुणन कैसे निकालना है, हमने वेक्टर चैप्टर पूरा पढ़ रखा है। और उसके अलावा हमारे पास आता है फिर A two minus A one और बटे में होता है B one cross B two. ठीक, सिंपल सा हमारे पास फार्मूला और उसका मॉड ले लेना, इसी पर क्वेश्चन बनता है। दूसरा हमारे पास दो प्रकार की रेखाएं होती हैं। दूसरी हमारे पास मान लो अगर समांतर रेखाएं हैं, ठीक है, थ्री डी में भी दो समांतर रेखाएं हो सकती है ना, कि हो सकता है कि वो समांतर हो, दिख रहा होगा कि समांतर है एकदम, ठीक है। तो समांतर रेखाओं के बीच की जब हम दूरी निकालते हैं, इनके बीच की जब लंबवत दूरी निकालते हैं, तो बस इसको समीकरण कैसे लिखते हैं, इसका हम लिखते हैं R vector equal to A one, A one vector plus lambda B vector, और इसका समीकरण लिखते हैं R vector equal to A two plus lambda B vector. अच्छा, यहां पर एक बात समझने की है, म्यू लगा लेते हैं कि सर यहां पर आपने बी वन बी टू क्यों नहीं किया, जैसे यहां पर बी वन बी टू किया था, क्योंकि ऐसा होता है बी वन बी टू होते क्या है, हमें लॉजिकल क्लियर होना चाहिए कि बी वन बी टू सर हमारे पास दोनों रेखाओं के समांतर सदिश होते हैं, कि इसके रेखा के समांतर कोई सदिश होगा, इस रेखा के कोई समांतर सदिश होगा, और दोनों अलग अलग तल पर हैं, कोई जरूरी नहीं कि समांतर, मतलब विषमतली रेखाएं हैं, समांतर तो है नहीं, तो इसका जो हमारे पास समांतर सदिश होगा वो अलग होगा, इसका समांतर सदिश अलग होगा। जबकि जब दो समांतर हमारे पास रेखाएं होती हैं तो इसके जो समांतर सदिश होगा, मान लो ये हमने इसके समांतर सदिश बना दिया कि ये समांतर सदिश है, और इसके भी जो समांतर सदिश होगा दोनों एक ही तो होंगे, जो इसके समांतर होगा वही इसके समांतर होगा, क्योंकि आपस में ये दोनों समांतर है तो इनके रेखाओं के जो समांतर सदिश होंगे वो भी हमारे पास क्या होंगे, एक ही होंगे। चाहे हम इसको बोलें, चाहे इसको इसके समांतर बोल दें, चाहे इसको इसके समांतर बोल दें, चाहे इसको इसके बोल दें, चाहे इसको इसको बोल दें, दोनों बातों का मतलब अलग अलग नहीं है। मतलब बी वेक्टर दोनों के लिए सेम रहता है क्योंकि समांतर सदिश दोनों के लिए सेम रहते हैं, इसलिए यहां पर हम बी वन बी टू नहीं लगाते हैं। और इसको पहचानने का तरीका भी ऐसे ही होता है कि जब आप देखोगे, कैसे पहचानोगे, मान लो क्वेश्चन आएगा कि दो रेखाओं के मध्य दूरी ज्ञात करो, क्वेश्चन कैसा आएगा, ऐसा, इन रेखाओं के मध्य न्यूनतम दूरी ज्ञात करो, इन रेखाओं के मध्य न्यूनतम दूरी ज्ञात करो। अब आपको कैसे पहचानना है कि रेखाएं विषमतली वाला फार्मूला लगेगा या समांतर रेखाओं के बीच। समांतर रेखाओं के बीच का फार्मूला क्या है, दूरी बराबर, इसका फार्मूला पहले लिख लेते हैं, दूरी बराबर होता है, यहां पर बी वेक्टर केवल एक है तो B vector cross A two minus A one बटे में mod of B vector, mod of B vector. ठीक, बी वन तो है नहीं तो बी वन क्यों ही करना, ठीक है, ये हमारे पास, और ऊपर भी सदिश आएगा मान, क्योंकि ये क्रॉस प्रोडक्ट लगा है तो इसका मॉड ले लेते हैं, क्योंकि दूरी है हमेशा एक अदिश मान आएगा।
ये हमारे पास फार्मूला होता है जब समांतर। अंतर क्या है देखो, याद करने में कोई दिक्कत नहीं, वहां पर b1 क्रॉस b2 होता था, यहां पर b सेम है इसलिए b के साथ cross, a2 minus a1 same है, यहां पर b1 क्रॉस b2 का मॉड होता था, यहां केवल b है तो b, ठीक है, क्रॉस केवल यहां पर आ गया, ठीक है। अब वहां पे अलग अलग होता तो बीच में डॉट लग जाता था, बस इतना ही अंतर है, क्वेश्चन का फार्मूला सेम है। अब कब आपको ये फार्मूला यूज करना है, कब ये यूज करना है, ये कैसे पहचानेंगे? ये आप रेखा के समीकरण को देख के पहचानोगे। जैसे कि यहां पर तुम देखो इन दोनों रेखाओं के बीच क्या तुम्हें B1 और B2 समान दिख रहे हैं? B1 क्या होता है? दिक अनुपात, पहली रेखा के दिक अनुपात से जो वेक्टर बनता है, दूसरी रेखा से दिक अनुपात से जो वेक्टर बनता है वो B2 वेक्टर होता है। तो B1 और B2 अगर तुम देखो क्या यहाँ समान है, यहाँ पे देखो सात है, यहाँ पर एक है, यहाँ पे माइनस छह, यहाँ माइनस दो, यहाँ एक है, यहाँ पर एक, मतलब अलग अलग दिख रहे हैं तुम्हें, तो ये समान नहीं है। समान नहीं है अगर B1 और B2, और जब B1 और B2 समान होते हैं तभी वो B बन जाते हैं, तो उनमें समान सतर, समांतर सदिश वाला फार्मूला लगेगा, उनके बीच की दूरी वाला। और जब वो विषमतली होंगे, मतलब कि B और B समान नहीं होंगे, B1 B2 अलग अलग होंगे, तो ये वाला फार्मूला लगेगा। मतलब यहां पर कौन सा फार्मूला लगेगा? विषमतली वाला। ऐसे ये क्वेश्चन है। अब इसमें देखो B1 B2 कहां से मिलते हैं, ये A वेक्टर है, ये A1, ये A2, lambda B1 mu B2। अब B1 B2 देखो दोनों इक्वल दिख रहे हैं, दोनों इक्वल है यार, तो ये कौन सा फार्मूला लगेगा? यहां पर ये वाला फार्मूला लग जाएगा कि दोनों रेखाएं समांतर हैं तो इनके बीच की दूरी का फार्मूला। डायरेक्ट बस ये फार्मूला याद रखो, क्वेश्चन आराम से सॉल्व हो जाएंगे। करते हैं पहला क्वेश्चन। अब इसमें तुम्हें दिख गया ना, समझ गया ना कि ये विषमतली रेखाएं हैं क्योंकि इसमें B1 और B2 अलग अलग है। तो पहली रेखा से हम B1 B2 लिख रहे हैं, मान लो डायरेक्ट लिख ले, कोई दिक्कत तो नहीं। B1 वेक्टर मैं डायरेक्ट लिख सकता हूं, कोई दिक्कत तो नहीं किसी को। रेखा के दिक अनुपात तुम्हें पता है, ये तुम्हारे पास दिए गए, ये सर A1 है, ये B1 है, ये C1 है, ऐसे ये A2 है, ये B2 है, ये C2 है। आपको पता है इन रेखाओं के दिक अनुपात अगर दिए गए तो A1 आई कैप होता है, तो ऐसे seven I cap minus six J cap plus का के कैप, ऐसे B2 वेक्टर हो जाएगा। यहां से दूसरी वाली रेखा से ये हमारे पास हो गया। ऊपर कोई काम नहीं, उनका कोई यूज नहीं, उनका यूज तब आएगा अगर ये फॉर्मेट में नहीं दी गई। जैसे यहां पे दिख रहा है कि एक्स वाई जेड का गुणांक वन है, ये जरूर देख लेना जब भी समीकरण दिया जाए कार्तीय रूप में कि एक्स वाई जेड का गुणांक वन है, एक्स वाई जेड का गुणांक वन है, बस ये देख लो, बाकी फॉर्मेट में है, ठीक है। एक्स वाई जेड का गुणांक बस देख लेना, आई कैप माइनस टू जे और प्लस का के कैप, ये हमारे पास बी वन और बी टू वेक्टर आपके पास आ गए। अगर आप बी वन और बी टू आ गए तो दोनों का क्रॉस निकाल लेते हैं पहले। ए वन ए टू भी लिख लें क्या, ए वन ए टू भी तो वहां जरूरत पड़ेंगे यहाँ पर, तो ए वन ए टू भी लिख लेते हैं। ए वन वेक्टर क्या होता है, ये ऊपर जो लिखे होते हैं वही से तो हमें मिलता है बिंदु ए, इसको इक्वल टू जीरो कर देते हैं, बिंदु ए मिल जाता है। तो यहां से क्या मिलेगा, माइनस वन, यहां से माइनस वन, यहां से माइनस वन, क्योंकि x plus one equal to zero minus one, y plus one equal to zero minus one, z plus one equal to zero minus one, ऐसे यहां से मिल जाएंगे ए टू वेक्टर। तो ए वन वेक्टर क्या हो जाएगा, माइनस का आई कैप माइनस का जे कैप माइनस का के कैप, तीनों हमारे पास माइनस के आ जाएंगे। ए टू वेक्टर हमारे पास क्या हो जाएगा, ए टू वेक्टर हमारे पास यहां से आ जाएगा three I cap और समझ रहे हो ना, ये कोई दिक्कत तो नहीं, इसको डिटेल में तो नहीं लिखना पड़ेगा। ये बिंदु तुम्हें दिख पता चल गया होगा कौन सा है, minus one comma minus one comma minus one. ये बिंदु कौन सा है, थ्री, और फिर हमारे पास फाइव, फिर हमारे पास है सेवन। तो दोनों से आपको स्थिति सदिश मिल गए ये, अरे मतलब ये बिंदु मिल गए तो इनकी स्थिति सदिश तुम लिख सकते हो। सिंपल स्थिति सदिश हमने लिख दी है, थ्री आई कैप प्लस का फाइव जे कैप प्लस का सेवन के कैप। चारों चीजें हैं तुम्हारे पास, एक एक करके सारी चीजें निकाल लो। मान लो पहले मैं B one cross B two निकाल लेता हूं। फार्मूला आपके पास है, दूरी का पहले फार्मूला लिख लेना साइड में। दूरी का सर फार्मूला होता है B one cross B two dot A two vector minus A one vector, और बटे में हमारे पास होता है mod of B one cross B two. ठीक, और पूरे का मॉड ले लेते हैं क्योंकि दूरी है, कभी निगेटिव नहीं होगी, धनात्मक होगी, इसलिए पूरे का मॉड लेते हैं। फार्मूला आता ही है क्रॉस निकालने का, आई जे के, जो बी वन है उसके पहले, फिर बी टू के बाद में। बी वन हमारे पास क्या है, सात माइनस छः और एक। बी टू हमारे पास क्या है, एक माइनस दो और एक। दोनों को हल कर लो। आई कैप जब लिया तो ये हो गया छः कम छः माइनस का छः माइनस प्लस हो गया हमारे पास दो, प्लस का माइनस का जे कैप लगाते हैं तो माइनस का जे कैप माइनस का जे कैप, ये बंद ये बंद, सात एकम सात, एक एकम एक, माइनस एक, ये हमारे पास हो गया प्लस का के कैप, ये बंद ये बंद, सात दूना चौदह माइनस चौदह माइनस छः एकम छः प्लस का छः। कैलकुलेशन भाई तुम लोग देख लेना साथ साथ, कहीं मिस्टेक हो तो भाई सही कर लेना उसको। ये कितना हो जाएगा, ये हमारे पास हो गया माइनस का फोर आई कैप, और फिर आ गया सात से एक गया छः कैप माइनस का सिक्स जे कैप, और ये चौदह से छः गया हमारे पास आठ छः चौदह, तो माइनस का एट के कैप। ये तुम्हारे पास क्या आ गया, ये B one cross B two तुमने निकाल लिया। ठीक है, बात क्लियर, क्या निकाल लिया, B one cross B two. और क्या चाहिए, A two minus A one के साथ इसका डॉट चाहिए, तो ये B one cross B two आ गया। इसको ऐसा करते हैं, थोड़ा सा इधर लिख के लिख लेते हैं, ये क्या है, B one vector cross B two vector equal to आ गया। ठीक, अब A two minus A one निकाल लो, A two minus A one, एक एक करके सारी स्टेप्स में निकाल लेना। और जैसे मैंने यहाँ पे डायरेक्ट किया है, देखो क्वेश्चन ये लॉन्ग में आते हैं, क्वेश्चन जबकि बहुत आसान है, ये लॉन्ग में आते हैं, तो आप ऐसे ना करना, आप पहली रेखा लिखना, फिर बी वन और ए वन उनके लिख देना, दूसरी रेखा लिखना, फिर बी टू और ए टू लिख देना, फिर आप स्टेप बाय आप सोल्यूशन करना। लॉन्ग होगा थोड़ा सा क्वेश्चन, मतलब कैलकुलेशन बड़ी होगी, क्वेश्चन आसान होगा, बस मिस्टेक नहीं करना प्लस माइनस में, आंसर आपको पूरा मिलेगा। छह सात नंबर में पांच नंबर से कम क्वेश्चन नहीं पूछा जाएगा, और बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, ऐसा ही क्वेश्चन आएगा, देख लेना। A two minus A one कैसे निकलेगा, यहां से इसको माइनस किया, कहाँ ए टू माइनस ए वन, ये तीन माइनस एक, तो तीन माइनस एक ही हो जाएगा चार आई कैप, पांच से इधर चला गया छह जे कैप, और ये हमारे पास आ गया सात और एक आठ के कैप, ये हमारे पास आ गया A two minus A one. अब फार्मूले में वैल्यू रख देते हैं, सीधे फार्मूले में वैल्यू रख दो, अब तो सारी चीजें आसान हो गई। दूरी वाले फार्मूले में वैल्यू रखते हैं, B one cross B two जो है इसके साथ इसका क्या है वो है, देखो इसके साथ इसका डॉट प्रोडक्ट है, तो B one cross B two भी है, A two minus A one में मैं सीधा क्रॉस कर, डॉट प्रोडक्ट कर रहा हूं, चार चौको सोलह माइनस का सोलह, छह रंग छत्तीस माइनस का छत्तीस, अठी अठी चौसठ, बटे में B one cross B two का मॉड है, मॉड ले लेते हैं यहाँ पर, मॉड कितना हो जाएगा चार चौको सोलह, छह रंग छत्तीस, अठी अठी चौसठ, ये हमारे पास आ गई। दूरी हमारे पास कितनी आ जाएगी, ये कितना हो जाएगा भाई, सब माइनस के हैं, छः चार दस छः दस और छः सोलह, हासिल लगाए एक, छः तीन नौ एक दस, दस और एक ग्यारह, एक सौ सोलह आ जाएगा, ये तो आएगा चौंसठ और छः सत्तर तीस सौ, हाँ एक सौ सोलह आ जाएगा, ठीक है। ये भी हमारे पास अंडर रूट में एक सौ सोलह आएगा, ये बहुत सही, यही तो आएगा। अच्छा दोनों सेम था, A two minus A one भी सेम था और B one cross B two भी सेम था, ठीक है, यही आ रहा होगा, कोई दिक्कत नहीं। तो ये माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, तो दूरी सिंपल रूट का एक सौ सोलह इकाई आ जाएगी, इकाई लिख देना, प्लस में आएगी दूरी, देखो मॉड तभी लगाए कि दूरी प्लस में आएगी हमेशा, ठीक है, जो भी है यही है, कोई दिक्कत नहीं है, आंसर आपका सही है। ऊपर भी एक सौ सोलह ही बनेगा, नीचे भी रूट एक सौ सोलह बनेगा, तो आराम से एक कैंसिल हो जाएगा रूट से, तो रूट का एक सौ सोलह इकाई आपका आंसर हो जाएगा। क्लियर है सभी को, कोई डाउट तो नहीं? A one A two B one यहां से मिलेगा, ये यहां से मिलेगा। अगर ये दोनों इक्वल दिए जाएं तो फार्मूला समांतर वाला लग जाएगा कि समांतर रेखाएं हैं, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन करते हैं, समांतर का भी कर लेते हैं, पहचानना आना चाहिए क्वेश्चन, देखो तुम कर ही लोगे, पहचान लिया तो क्वेश्चन हो जाएंगे। देखो एल वन एल टू दो रेखाएं दी हैं, इन दोनों रेखाओं में तुम्हें दिख रहा है कि ये बी वन और बी टू सेम है। यहां पर तुम्हें क्या दिख रहा है कि जो सर ये बी वन वेक्टर पहली वाली में दिया गया है बराबर है दूसरी रेखा का जो ये बी टू वेक्टर है, इसको हम बी वेक्टर मान लेंगे, सीधी बात। पहला काम तुम यही करो, बस बी वेक्टर तुम्हारे पास आ गया। पहली रेखा से ए वन मिल जाएगा, यहां से ए टू मिल जाएगा, डायरेक्ट दिख रहा है। क्या होता है यार, तुम्हें पता है सदिश रूप होता क्या है? सर सदिश रूप होता है आर वेक्टर बराबर A vector plus lambda B vector, यही तो होता है। ये तुम्हें ए वेक्टर देगा, ये तुम्हें बी वेक्टर देगा, सीधी सी बात है। रखो अब बी वेक्टर डायरेक्ट हम लिख रहे हैं, बी वेक्टर हमारे पास क्या दिया गया है, two i cap three j cap plus का six k cap. A one vector मैं लिख लेता हूं पहले, ए वन वेक्टर यहां से i cap two j minus का four k. A two vector लिख लो दूसरी वाली रेखा से, three i cap three j cap minus का फाइव के कैप। ये हमारे पास हो गया, ए वन ए टू हो गया, बी वेक्टर हो गया। A two minus A one के साथ बी का क्रॉस निकालना है, तो पहले A two minus A one लिख लेते हैं। दूरी का फार्मूला पहले मैं लिख देता हूं, ये हटा देता हूं ताकि आपको स्पष्ट रहे। दूरी का फार्मूला क्या होता है, दूरी का फार्मूला सर होता है B vector cross A two vector minus A one vector upon mod of B vector, और ऊपर भी सभी पूरे का मॉड। ठीक है, अब यहां से रखो A two minus A one तो चाहिए, A two vector minus A one vector, direct लिख रहा हूं। तीन से एक गया दो आई कैप, तीन से दो गया जे कैप, माइनस पांच से माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, चार माइनस का जे के कैप आ जाएगा। ठीक, ये आ गया हमारे पास A two minus A one. इसका क्रॉस निकाल लो बी वेक्टर के साथ, तो B vector cross A two minus का ए वन। ठीक है, ये बी वेक्टर समझ गए ना, इसको माना था कि बी वन बी टू बराबर बी वेक्टर है, तो इसको मान लिया था हमने। रख लो फिर से, ये हो गया आई जे के। आई हमारे पास बी वेक्टर के पहले लिखे जाएंगे, तो बी वेक्टर कहाँ है, ये बी वेक्टर हमारे पास है दो तीन छह, A two minus A one क्या है दो एक माइनस एक, यही तो है। ठीक, इधर लिख लेते हैं, ये आ गया बी वेक्टर, या फिर पहले लिख ही दो, सीधा इक्वल टू का साइन लगाओ, लिखते हैं। आई कैप लिया, ये हमारे पास हो जाएगा माइनस का तीन माइनस छः कम छः माइनस का छः माइनस जे कैप लगा लो भाई, ये गया ये गया, दो एकम दो माइनस का दो, फिर हमारे पास छः दूना बारह, इसको इधर थोड़ा सा शिफ्ट कर लो, छः दूना हमारे पास कितना हो जाएगा बारह माइनस दो, छः दूना बारह माइनस का बारह प्लस का के कैप, के कैप हमारे पास क्या हो जाएगा दो एकम दो माइनस तीन दूना छः। ठीक, सॉल्व कर लो इसको, ये हमारे पास आ गया, कितना आ गया माइनस सिक्स माइनस थ्री माइनस का नौ हो गया, माइनस नाइन आई कैप, ये हो गया माइनस माइनस प्लस चौदह जे कैप, और छः से हमारे पास कितना चला जाएगा दो चला जाएगा, तो छः से दो चला गया तो माइनस का फोर के कैप। ये आपके पास क्या आ गया, ये आपके पास आ गया बी वेक्टर अपॉन हमारे पास क्या आ गया B vector B vector into cross A two minus A one आ गया। देख लो यहाँ तक कोई समस्या तो नहीं लग रही किसी को, वैसे आसान है ये, पिछली बार भी हमने पिछले वाले क्वेश्चन में भी किया है, तो बिल्कुल आसान है, आप आराम से कर सकते हो, कोई दिक्कत तो नहीं यहाँ तक। ठीक है, अब यहां से देखो हमें इसका मॉड भी चाहिए होगा ऊपर, तो इसका पहले मॉड ही निकाल लेते हैं, पहले mod of B vector cross A two minus A one, ये पहले इसका मॉड ही निकाल लेते हैं। तो मॉड क्या हो जाएगा अंडर रूट के अंदर, मॉड का मतलब हो गया, मॉड लगा लो, इसका अंडर रूट के अंदर हो गया नौ का स्क्वायर इक्यासी, चौदह का स्क्वायर वन नाइन्टी सिक्स, हाँ चार चौको सोलह, तो ये हमारे पास आ जाएगा अंडर रूट के अंदर छः छः बारह एक तेरह, नौ एक दस और आठ अठारह एक उन्नीस और हमारे पास हो गया एक और दो, दो सौ तिरानवे। तो ये दो सौ तिरानवे आ गया भाई, देख लेना एक बार भाई कैलकुलेशन। तो दो सौ तिरानवे आ गया, ये हमारे पास क्या आ गया दो सौ तिरानवे, ये B vector cross A two minus A one का मॉड आ गया भाई। ठीक, वैल्यू रख दो सभी की, दूरी बराबर हो गया, फार्मूले में सभी की वैल्यू रख दो। ऊपर आया रूट का दो सौ तिरानवे, नीचे इसका मॉड है किसका, बी वेक्टर का, तो बी वेक्टर का मॉड कितना है, बी वेक्टर का मॉड भी मैं अलग से यहीं निकाल देता हूँ। बी वेक्टर का मॉड हो जाएगा दो का स्क्वायर चार, तीन का स्क्वायर नौ, छः का स्क्वायर छत्तीस। तो बी वेक्टर का मॉड हमारे पास आ गया रूट उनचास, उनचास मतलब कि सात आ गया, तो बटे में हमारे पास सात आ गया इकाई। दो सौ तिरानवे तो किसी का होता नहीं, दो सौ तिरानवे भी आ रहा है ना, ऐसा तो नहीं कुछ और आ रहा था। कैलकुलेशन भाई तुम लोग एक बार चेक कर लेना, बट मेरे हिसाब से यही आ रहा है, बाकी कहीं इधर उधर हो, बाकी तो मैं सही लग रहा है। बी वेक्टर हमारे पास यही था टू थ्री सिक्स रख लिया, two three six, A two minus A one तीन से एक दो, ये हमारे पास एक माइनस माइनस प्लस हो जाएगा तो माइनस का जे, तो दो, हाँ ठीक है दो और एक हो गया, ठीक है माइनस के दो एक माइनस है, देख लेना एक बार, बाकी फॉर्मेट यही है मेरे हिसाब से यही होना चाहिए। तो रूट दो सौ तिरानवे अपान सात इकाई आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, चले आगे। तो ये दोनों रेखाएं सिंपल सी दोनों रेखाएं थी, एक हमने दोनों से दोनों फार्मूले पढ़े, दोनों पर आधारित एक एक क्वेश्चन किया कि इस प्रकार की रेखा होंगी। देखो मैंने यहां पर ये कार्तीय रूप में लिया था क्वेश्चन, ऐसा हो सकता है कि इसी क्वेश्चन को सदिश रूप में दे दे तो भी आप पहचान लोगे ना, यहां पर बी वन बी टू अलग अलग हो जाएंगे, बस सदिश रूप में होगा तो इस रूप में होगा, और अलग अलग दे देगा मतलब विषमतली वाली तो बी वन बी टू अलग अलग दिख रहा होगा। जैसे ये समांतर वाली दे रखा था, समांतर वाली आपको हमने सदिश रूप में दिखाया है, हो सकता है ये कार्तीय रूप में भी दे दे, कार्तीय रूप में दे देगा तो नीचे की वैल्यू यहाँ की नीचे वैल्यू की इक्वल होगी, अगर इक्वल होगी तो सिंपल सेम होगा, सिंपल सा क्वेश्चन हो जाएगा। ठीक है, कर लेंगे ना। अब इस पे कुछ अच्छे क्वेश्चन जो बनते हैं उनकी बात कर लेते हैं। ये तो डायरेक्ट फार्मूले के क्वेश्चन होंगे, इनके आने के चांसेस ज्यादा रहते हैं। एक आध क्वेश्चन अच्छा भी दिया गया एक्सरसाइज में, वो कर लेते हैं, अगर ऐसा क्वेश्चन आ गया लॉन्ग में तो अपने को आना चाहिए। जैसे कि फॉर एग्जांपल एक क्वेश्चन ये है और एक दूरी से संबंधित क्वेश्चन ये है, दोनों को क्वेश्चन को कर लेते हैं, दोनों प्यारे क्वेश्चन है। पंद्रहवां क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखो यहां पर तुम्हें दो रेखाओं के बीच दूरी तो ज्ञात करनी है, वही न्यूनतम दूरी निकालनी है, सदिश समीकरण में दिए गए, लेकिन समीकरण में इस रूप में नहीं दिए गए। किस रूप में, कि आर वेक्टर बराबर A one vector plus lambda B one vector, ऐसे रूप में कहीं तुम्हें समीकरण नहीं दिया गया। ये आई ए टी इसके अंदर लिखा है, फिर जे, मतलब सदिश लिखे हैं दो अलग अलग, और फिर हमें इसे क्या करना है, इस रूप में पहले बनाना होगा। तो इस रूप में बनेगा कैसे, आप इसको खोल दो, केवल खोल के सॉल्व करो, अभी इस रूप में बना लेंगे, फिर क्वेश्चन तुम्हें आसानी से दिख जाएगा कि क्या कहना चाह रहा है क्वेश्चन। मैं अब करता हूं क्वेश्चन को, थोड़ा सा मतलब बता देता हूं कि कैसे करना है, आगे तो आप लोग कर ही लोगे वैसे। जैसे पहला हमारे पास दिया गया है आर वेक्टर बराबर One plus T I cap, पहले पहला सदिश हम लिख रहे हैं, पहला वाला सदिश, फिर हमारे पास है t minus two j cap, फिर है three minus two t k cap. पहला सदिश हमारे पास दिया गया। पहले इसको खोल लो, हमें डायरेक्टली ये नहीं दिया गया उस फॉर्म में, तो हम इसको बनाएंगे कैसे। आई कैप का अंदर गुणा करो, आई कैप ये हो गया टी आई कैप, ये हो गया T J cap minus two J cap plus three K cap और माइनस का टू टी के कैप। ठीक, अब देखो, अब यहां से तुम क्या करो, टी वाले अलग कर लो, ये टी वाला है, ये टी वाला है और ये टी वाला है, इन तीनों टी वालों को अलग अलग कर लो। क्या हो जाएगा, आर वेक्टर बराबर हो जाएगा, और बाकी आई जे वाले एक साथ, तो आई कैप, फिर हमारे पास है माइनस का टू जे कैप और फिर है प्लस का थ्री के कैप। ठीक, और टी वाले एक साथ कर लेते हैं तो है टी आई कैप और फिर हमारे पास प्लस का टी जे कैप और माइनस का टू टी के कैप। अब एक काम करो, आर वेक्टर बराबर हमारे पास क्या हो गया, आई कैप माइनस का टू जे कैप प्लस का थ्री के कैप। जहां जहां टी है टी कॉमन निकाल लो, टी जैसे ही तुम कॉमन निकालोगे अंदर बचा I cap J cap minus का टू के कैप। अब ध्यान से समझो बात क्या कहना चाह रहे हैं। अभी तक जो क्वेश्चन होता था, अभी तक जो फॉर्मेट देता था, R vector equal to A vector plus lambda B vector हम लिखते थे। अब यहां पर बस इसने क्या चेंज किया, ये ए वेक्टर तो है, ये बी वेक्टर है, बस जो लैम्डा था वो टी की तरह डिनोट हो रहा है, बस और कुछ अंतर नहीं है। जैसे लैम्डा और म्यू यहां पे यूज होता था वैसे यहां पर टी यूज हो रहा है, और दूसरी समीकरण में देखोगे तो यस ऐसे ही निकल कर आ जाएगा बस। और वो कांस्टेंट है, वो आर भी लिख सकता है, वो एस भी लिख सकता है, वो टी भी, वो पी भी, वो क्यू भी, जो इसकी इच्छा होगी वो लिख कर दे सकता है। उसके लिए परेशान नहीं होना कि हमेशा लैम्डा ही होगा या हमेशा म्यू ही होगा, कोई जरूरी नहीं। वो कांस्टेंट है, वो बिलोंग्स टू आर है, वो सारी वास्तविक संख्याओं को डिनोट करेगा। बस यहां पर वो टी के पदों में दिया गया है, बाकी यहाँ पे एस के पदों में दिया गया, हो सकता है वो लैम्डा के पदों में दे, हो सकता है वो म्यू के पदों में। तो बस ये बात याद रखनी, बाकी क्वेश्चन आसान है। अब आपको पता ही हो गया कि अब तुम आराम से लिख सकते हो, लिख सकते हैं ना। अब तुम यहां से इस वाले से क्या लिख सकते हो, इस वाले से आप आराम से ए वन वेक्टर लिख सकते हो, आई कैप माइनस का टू जे प्लस का थ्री के, ठीक है। और बी वन वेक्टर भी लिख सकते हो, बी वन वेक्टर हमारे पास क्या है, I cap J cap minus का टू के कैप। ये हमने क्या किया, पहले जो सदिश रूप दिया गया था उससे हमने ए वन और बी वन निकाल लिया, दूसरी जो दी गई उससे निकाल लो, दूसरी रेखा जो दी गई उसको भी सॉल्व कर लेते हैं। दूसरी रेखा में क्या दी गई है, S plus one I cap two S minus one J cap minus two S plus one K cap. खोल लो इसको, S I cap plus I cap two S J cap minus one J cap, या माइनस जे कैप लिखो ना, minus J cap minus का टू एस के कैप और माइनस का अंदर भी गुणा हो जाएगा तो माइनस का के कैप। ठीक है, कोई दिक्कत तो नहीं, वेरी गुड। अब आई वाले फिर से एक साथ, I cap minus J cap और माइनस का के कैप एक साथ, और एस वाले एक साथ, S I cap plus two S J cap और माइनस का two S K cap. I वाले तो एक साथ हो गए, I minus J, R vector लेते चलो साथ में, आर वेक्टर बराबर चल रहा है तो आर वेक्टर रखते रहो ताकि देखने में सही लगे भाई। आई जे माइनस का के, ठीक, प्लस एस कॉमन ले लो तो I plus two J minus का टू के। बी वेक्टर और बी वेक्टर समान तो नहीं, मतलब बी वन बी टू, यहाँ पे B one I Z minus two K है, ये अलग है, ठीक है, अलग अलग है दोनों, बी और बी अलग है, मतलब कि विषमतली रेखाएं हैं। अब तुम देख सकते हो ना, अब तुम्हें दिख गई ये रेखा का समीकरण है एक ये, अब तुम्हें व्यापक रूप में दिख रहा है ना, इस रूप में, इस रूप में देख सकते हो कि ये ए वन है, ए टू है, बी वन है, B two, B one B two अलग है, विषमतली है। सिंपल यहाँ से ए टू वेक्टर तुमने लिखा, ए टू वेक्टर क्या हो जाएगा, I cap minus J cap और माइनस का के कैप, और बी टू वेक्टर क्या हो जाएगा, बी टू वेक्टर हो जाएगा, ये तुम्हारे पास है आई कैप प्लस का टू जे माइनस का टू के, ठीक, ये तुम्हारे पास बी वन और बी टू आ गया। अब तुम्हारे पास दोनों रेखाओं के ए वन ए बी वन भी है, ए टू बी टू भी है, फार्मूला लगा लोगे, बाकी क्वेश्चन कर लोगे। मैं फार्मूला एक बार लिख देता हूं, दूरी बराबर विषमतली रेखाएं हैं तो B one cross B two और हमारे पास होता है A two minus A one, ये डॉट प्रोडक्ट रहता है बीच में, और बटे में हमारे पास होता है mod of B one cross B two, पूरे का फिर मॉड लगता है क्योंकि दूरी धनात्मक होना चाहिए। आगे का क्वेश्चन तुम एच डब्ल्यू में ट्राई करोगे भाई। इंपॉर्टेंट बात यहाँ पे चार ही लाइन की थी, ये चार लाइन समझानी थी कि कैसे ए वन बी वन आएगा, कैसे ए टू बी टू आएगा। A one B one B two B two आ गया तुम्हारे पास, फिर तो फार्मूला लगाना, क्रॉस प्रोडक्ट यहाँ पे माइनस करना, यहाँ मॉड निकालना, डॉट प्रोडक्ट करना, आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये तो काम कर लेंगे ना, इसलिए ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और प्यारा क्वेश्चन है। तो ऐसे क्वेश्चन कभी आ जाए तो घबराना नहीं है कि रेखाएं दो में अलग अलग रूप में दी गई हैं, तो उनको कोशिश करना समेटने की, हमें व्यापक रूप में लाना, दो ही रूप लाने, या तो सदिश रूप में या कार्तीय रूप में लाना। अगर हो सकता है कि कार्तीय रूप में कभी अलग अलग दे दे, कार्तीय रूप में कैसे खतरनाक रेखाएं देगा, जैसे ये दी गई है, ये यहां पर देख रहे हो, यहाँ पे x का गुणांक वन नहीं है, y का गुणांक वन नहीं है, जैसे हमने पहले भी समझाया भी था पीछे, जब हमने बताया था कि कैसे आपको रेखाएं बनानी है, कहां पे बताया था, ये ये क्वेश्चन अपने मन से लिए थे कि अगर ऐसे एक्स वाई जेड के गुणांक वन नहीं है तो कैसे बनाओगे, उस केस में बी वन बी टू बदल जाता है, तो पहले बी वन बी टू कैसे बनाओगे जब तक ये व्यापक रूप में नहीं होगी, तो इसको पहले व्यापक रूप में लाओगे फिर बी वन बी टू बनाओगे। ठीक है, वैसे ही काम यहां पर आज हम करेंगे अभी इस वाले क्वेश्चन में, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये क्वेश्चन सबको क्लियर है ना?
अब बस थोड़ी सी टाइम देना है, बस आधा घंटा और रुकना, आधा घंटा भी नहीं यार, दो तीन क्वेश्चन है जो अच्छे अच्छे क्वेश्चन बचे बस वही कराएंगे। जितना सिंपल वाला पार्ट था वो हम लोगों ने फिनिश कर लिया यहीं पे, जो ये पार्ट था यहाँ पे सिंपल वाला पार्ट अपना पूरा खत्म होता है यहाँ पे बेसिकली, कि सारे टॉपिक हमने कंप्लीट कर लिया, कुछ भी नहीं है नया कुछ बताने को। अब जो नए नए प्रकार के क्वेश्चन है जो बहुत इंपॉर्टेंट है, विविध में पांच क्वेश्चन दिए गए, उसमें दो तीन क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, एक दो मैं पहले करा चुका हूं, एक दो बाकी है वो मैं करा दूंगा। विविध प्रश्न एक्सरसाइज शायद एग्जांपल्स तो इसमें दिए नहीं है विविध, और हमने 11.2 के मैक्सिमम क्वेश्चन करा दूंगा, जितने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, सारे क्वेश्चन मैंने लगभग करा दिए हैं, कुछ बच्चे वो मैं करा देता हूं, ठीक है। तो अपना पूरा चैप्टर बहुत अच्छे से कंप्लीट होना चाहिए, ये एक स्कोरिंग चैप्टर इस समय बन चुका है यार। पहले समतल वाला टॉपिक रहता था तो थोड़ा कंफ्यूजन रहता था, क्योंकि समतल से बहुत अच्छे अच्छे क्वेश्चन बनते थे। अब समतल का पार्ट न्यू ncert ने हटा दिया है, यूपी बोर्ड ने भी हटा रखा है और काफी बोर्ड्स ने मतलब हटा रखा है। कुछ बोर्ड्स ने अगर रखा है तो मैंने डिटेल में लेक्चर पढ़ाए हुए हैं, डिटेल में जब मैंने पढ़ाया तो वहां पे समतल भी पढ़ाया था पूरा, क्योंकि इस समय हमें सिर्फ मार्क्स स्कोर पे फोकस करना है, नॉलेज की बात नहीं करनी है, क्योंकि नॉलेज की बात तब तक हम कर रहे थे जब हम टाइम हमारे पास ज्यादा था कि हमें सब नॉलेज गेन करना, अब हमें स्कोर भी करना है। तो स्कोर करना है तो हमारे जो बोर्ड के हिसाब से इंपॉर्टेंट है, जो क्वेश्चन हमारे एग्जाम में आएंगे उन पर हमें ज्यादा फोकस करना है अभी फिलहाल में। तो पहले वो काम करेंगे, मार्क्स स्कोर करने, फिर नॉलेज हम लोग लेते रहेंगे, ठीक है। तो अभी उस हिसाब से चल रहा है, क्योंकि अपने टाइम के हिसाब से ही काम करना है। अभी तक हम पीछे हमने तभी समतल पढ़ा दिया था, तो किसी को डाउट है, किसी को समतल पढ़ना है, किसी के सिलेबस में है, किसी बोर्ड में, वैसे मुझे लगता नहीं शायद बिहार में भले ही हो, बाकी मुझे आइडिया नहीं, एक बार चेक कर लेना, तो उसको वहां से आप कवर कर लेना, वहां पे लेक्चर्स आपको मिल जाएंगे, जो Doubtnut क्लासेस नाम का चैनल है उसमें मिल जाएंगे, ठीक है। अब मैं चलता हूं आगे। ये क्वेश्चन बहुत प्यारा है, दसवां क्वेश्चन, इसमें कुछ नया सीखने को मिलेगा। इसमें क्वेश्चन में क्या कह रहा है कि दो रेखाओं के समीकरण दिए गए, कह रहा है कि ये रेखाएं परस्पर लंब है तो पी का मान ज्ञात करो। ऐसे क्वेश्चन सदिश रूप में भी बन सकता है और कार्तीय रूप में भी बन सकता है। दो रेखाएं देके लंब बोल देगा या समांतर बोल देगा कि रेखाएं लंब है, या बोल देगा रेखाएं समांतर है, दोनों के क्वेश्चन आपको सॉल्व करने आने चाहिए। समांतर का भी मैंने कोई से क्वेश्चन लिया है, एक ये क्वेश्चन है शायद समांतर का, समझ में आ जाएगा उससे। दसवें क्वेश्चन में क्या है, समांतर या लंब की बात कर रहा है। देखो जब अगर कह रहा है कि ये दोनों रेखाएं परस्पर लंब है, मैंने लंब की शर्त लिखाई थी, याद है कहां पे लिखाई थी हमने, लंब होने की शर्त लिखाई थी, मैं दिखा देता हूं एक बार भाई। लंब और समांतर होने की रेखाओं की शर्त दिखाई थी कि अगर रेखाएं लंबवत हैं तो A one A two B one B two और C one C two equal to zero होता है। अगर रेखाएं समांतर हैं तो A one upon A two, B one upon B two और C one upon C two क्या होंगी, बराबर होंगी। और A one B one B two B two ये सब क्या है, ये दिक अनुपात है, और दिक अनुपात हम रेखा को देख के बता सकते हैं सभी को। तो यहां पर क्या हो जाएगा, यहां से हम दिक अनुपात निकालेंगे। हमें लंब होने की शर्त पता है कि सर लंब होने की शर्त होती है A one A two plus B one B two plus C one C two बराबर है जीरो के। ये हमारे पास लंब होने की कंडीशन है, यही होती है लंबवत होने की कंडीशन। अब अगर लंबवत होने की कंडीशन ही है तो A one A two B one B two कहां से मिलेगा, ये बी वन वेक्टर से A one B one C one मिल जाएगा, बी टू वेक्टर से A two B two C two मिल जाएगा। समस्या यहां नहीं क्रिएट होती, ये तो आसान था, समस्या यहां क्रिएट होती है कि यहां पर सर ये व्यापक रूप में नहीं दिया है। एक्स के गुणांक अगर वन होते तो हम डायरेक्ट यहां से लिख लेते हैं कि three i cap two p cap और टू के कैप हो जाता, ये हमारे पास बी वन वेक्टर हो जाता, two p i cap j cap और फाइव के कैप हमारे पास सीधा बी टू वेक्टर हो जाता। लेकिन ये व्यापक रूप में नहीं दिए गए, दिख रहा है ना, तो पहले इनको व्यापक रूप में बनाएंगे, वही काम करना है यहाँ पर। क्या आपको पहली समीकरण हमें दी गई है, पहली रेखा की समीकरण दी गई है वन माइनस एक्स बराबर अरे भाई सेवन वाई माइनस चौदह अपॉन टू पी बराबर z minus three upon two. कैसे बनेगी, x का गुणांक वन होना चाहिए या माइनस वन है, तो माइनस पहले कॉमन ले लो, तो ये हो गई x minus one upon three. यहाँ सेवन साथ में आ रहा, सेवन कॉमन, जो y के साथ जो लगा है वो बाहर कॉमन ले लो बस, बाकी छोड़ दो सब। y minus दो बटे में आ जाएगा टू पी, यहां पर ये तो ठीक है कोई दिक्कत नहीं, z minus three upon two ये आ गया। अब देखो माइनस को नीचे ले लो, x minus one upon minus three, सात को नीचे ले लेंगे तो y minus two upon two p upon seven, ठीक है, टू पी अपॉन सेवन, ये सेवन कहाँ आएगा नीचे, इसके बाद इस पे जाएगा, ठीक है, बराबर z minus three upon two. कोई दिक्कत तो नहीं। ये आ गई हमारे पास पहली रेखा जो व्यापक रूप में आ गई। अब तुम्हें क्या चाहिए होता है, हमें तो लंबवत काम चाहिए, सीधा बी वेक्टर से काम हो जाएगा, सीधा बी वेक्टर हम लिखते हैं, या बी वेक्टर क्या आप बी वेक्टर लिख लो भाई, तुम्हारी इच्छा हो। बी वन वेक्टर माइनस का थ्री आई कैप प्लस का two p upon seven j cap plus का टू के कैप, या फिर यहां से यही सीधा लिखना चाहिए था ए वन, ये बी वन वेक्टर का क्या ही मतलब है, सीधा A one A two B one B two C one C two लिखना है, सीधा ए वन बराबर लिखना है। देखो ए वन बराबर कितना है माइनस थ्री, देख अनुपात लिखो सीधा, बी वन बराबर कितना है टू पी अपॉन सेवन और सी वन बराबर कितना है टू। ये हमारे पास मिल गया पहली रेखा से। ऐसी दूसरी रेखा देख लो, दूसरी रेखा हमारे पास कहाँ है, ये seven minus seven x upon three p y minus five upon one six minus z upon five, ठीक। अब इससे क्या करोगे, इसको भी हम सिंपल क्या करेंगे, पहले फॉर्मेट में लाएंगे, यहाँ माइनस सेवन पूरा कॉमन लेना पड़ेगा क्योंकि यक्स के साथ जितना भी है वो सब कॉमन ले लो। एक्स माइनस सेवन अरे एक्स माइनस वन बराबर बटे थ्री पी बराबर, यहाँ से तो कोई दिक्कत नहीं है, y minus five upon one, यहाँ पर भी कोई दिक्कत नहीं है, six minus five upon five, six minus, अच्छा सिक्स माइनस जेड है, जेड है तो यहां से माइनस कॉमन ले लो भाई, माइनस जेड है तो ये आ गया z minus six upon five, तो यहां से आ गया x minus one upon three p upon minus seven, यहाँ से आ जाएगा y minus five upon one, यहाँ से आ जाएगा z minus six upon minus five. A two B two C two यहाँ से मिल जाएगा, ए टू बराबर three p upon minus seven, B two बराबर हमारे पास हो जाएगा वन, सी टू बराबर हो जाएगा माइनस का फाइव। सीधे फार्मूले में वैल्यू रखो, आंसर पाओ। A one A two, A one हमारे पास क्या है माइनस थ्री, ए टू हमारे पास क्या है थ्री पी अपॉन सेवन, ये सेवन है दिख रहा है भाई, three p upon minus seven plus B one B two कहाँ है, बी वन क्या है two p upon seven into two p upon seven into one, C one upon C two कहाँ है भाई, सी वन हमारे पास है टू, सी टू हमारे पास है माइनस का फाइव बराबर है जीरो। सॉल्व कर लो इसको, तीन का हो गया नौ माइनस का नाइन पी अपॉन सेवन, ये हमारे पास हो गया टू पी अपॉन सेवन और ये हमारे पास हो गया पाँच दूना दस, मतलब कि बराबर दस आ गया, ठीक। ये हमारे पास हो जाएगा नाइन पी और टू पी हमारे पास हो जाएगा माइनस का सेवन पी अपॉन सेवन बराबर दस, पी सात से सात गया, पी बराबर आ गया माइनस का दस। परस्पर लंब है रेखा है, अगर पी का मान हमारे पास कितना है माइनस का दस है, तो पी की वैल्यू हमारे पास कितनी आ जाएगी माइनस का दस यहां से निकल कर आ जाएगी। बात क्लियर हो गई सभी को? कोई समस्या हो तो बताओ भाई। यहां से बस हमें यह देखना था कि ये व्यापक रूप में नहीं दी गई, जैसे ये हमें व्यापक रूप में नहीं दी गई थी ये, तो इसको व्यापक रूप में कैसे बनाया, खोल के बनाया। ऐसे ही करना होगा हमेशा, जब व्यापक रूप में नहीं होगी खोलोगे इसको फिर बनाओगे व्यापक। ये नहीं दी गई होगी तो इसमें तुम इस प्रकार से बनाओगे, कब माइनस, हमेशा x का गुणांक y का गुणांक z का गुणांक वन हो, बाकी कुछ भी हो सबको एक तरफ करके आंसर निकाल देना है और कुछ नहीं सोचना है ज्यादा। बात क्लियर हो गई? ये बेहद इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, लास्ट के मैंने जो दो तीन अभी कराए हैं बहुत प्यारे प्यारे क्वेश्चन है, ठीक है, जो मतलब मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में है ये। चले आगे, थोड़ी देर और बस पंद्रह बीस मिनट और लगेगा, दो क्वेश्चन और करने अपने को, बस दो ही क्वेश्चन। एक ये बहुत प्यारा क्वेश्चन है, ये बहुत अच्छा क्वेश्चन है, पांचवा नंबर एग्जाम्पल दिया गया है, एक्सरसाइज में है विविध के, बहुत प्यारा क्वेश्चन है। बोर्ड मतलब बोर्ड से भी ऊपर लेवल का अगर क्वेश्चन देखें तो ये है क्वेश्चन, अच्छा देखा क्वेश्चन, ठीक है, मतलब कुछ नई चीज सीखने को मिलती है, कॉन्सेप्चुअल है, बाकी करना आसान है, कॉन्सेप्चुअल है बस। ये क्वेश्चन पहले देख लेते हैं। तीसरा क्वेश्चन है 11.2 का, इसमें दो प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं। कह रहा है इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली और इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखा के समांतर है।
कह रहा है दर्शाइए कि ये दोनों बिंदु से होकर जाने वाली रेखा और इन दोनों बिंदुओं से होकर जाने वाली रेखाएं कैसी है, समांतर है। इसी में एक क्वेश्चन बनता है कि इन दोनों बिंदुओं से जाने वाली रेखा और इन दोनों बिंदुओं से जाने वाली रेखा के लंबवत है। कभी समांतर बोल देगा, कभी लंबवत बोल देगा, फॉर्मेट वही है। लंबवत के लिए A one A two B one B two C one C two equal to zero होना चाहिए, समांतर के लिए A one upon A two B one upon B two C one upon C two equal to zero होना चाहिए। जैसे लंबवत का काम अभी हमने किया है, हमें अब यहां पर डायरेक्टली दिक अनुपात दे दिए गए, क्योंकि ये क्या दिए गए, दो बिंदु, दो बिंदु हमें दिए गए, तो दो बिंदु से जाने वाली हम क्या कर सकते हैं, अगर दो बिंदु तुम्हें रेखा पर स्थित पता है तो हमने निकाले हैं ना, दिक अनुपात निकाल सकते हैं ना। अगर कोई मान लो ये रेखा है, इस रेखा पर स्थित तुम्हें दो बिंदु पता है, पहला बिंदु हमने P मान लिया, दूसरा बिंदु हमने Q मान लिया। P बिंदु के निर्देशांक हैं चार कॉमा सात कॉमा आठ, Q बिंदु के निर्देशांक हैं दो कॉमा तीन कॉमा चार। त्रिविमीय ज्यामिति में है, मैंने फॉर एग्जांपल मानी है कि इस रेखा पर ये दो बिंदु है, तो PQ के दिक अनुपात आराम से लिख सकते हो ना। PQ के दिक अनुपात कैसे लिखते थे, x two minus x one, y two minus y one, z two minus z one. तो दो माइनस चार हमारे पास हो जाएगा कितना, माइनस दो, फिर हमारे पास तीन माइनस सात चार हो जाएगा माइनस का चार, चार माइनस आठ हो जाएगा माइनस का चार। ठीक, ये हमारे पास क्या आ जाएंगे PQ के अनुपात। ऐसे ही हमारे पास दूसरी रेखा, एक दूसरी रेखा में क्या है, दो बिंदु हमारे पास मान लिया कि ए, ए और बी है, यहां पर हमने मान लिया बिंदु ए है, यहां पर हमने मान लिया बिंदु बी है। ए बिंदु के निर्देशांक हमारे पास है minus one minus two one, B बिंदु के निर्देशांक है वन टू और फाइव। तो ऐसे ही ए बी के दिक अनुपात भी लिख सकते हो। दो रेखाओं पर स्थित अगर तुम्हें दो बिंदु पता है तो दिक अनुपात डायरेक्टली तुम लिख सकते हो, ये हमने पीछे से डिस्कस किया है यार। ठीक है, दिक अनुपात क्या हो जाएंगे, एक माइनस एक माइनस माइनस प्लस हो जाएगा टू, ये हो जाएगा दो माइनस माइनस प्लस मतलब कि चार, पांच माइनस एक मतलब कि प्लस का चार, तो ये दो चार चार आ जाएंगे। कह रहा है रेखाएं ये कैसी हैं, समांतर है, तो समांतर है तो तुम्हारे पास ये तुम्हें बेसिकली दिया क्या गया, ये दिक अनुपात दिए गए, मतलब कि ये ए वन है, इसको दूसरे पेन से लिखते हैं, ये ए वन है, ये बी वन है, ये सी वन है, ये ए टू है, ये बी टू है, ये सी टू है। तो आप क्या करोगे, सिंपल समांतर है दिखाना है तो A one upon A two B one upon B two बराबर होना चाहिए C one upon C two के। तो A one upon A two कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा वन अपॉन ए वन हमारे पास है minus two, minus two upon two, ये है माइनस फोर अपॉन फोर, ये भी है माइनस फोर अपॉन फोर, मतलब कि माइनस वन बराबर है माइनस वन के बराबर है माइनस वन के बराबर है ना तीनों यार। अतः रेखाएं समांतर है, अतः रेखाएं समांतर है, बस कुछ नहीं करना, यही करना है। अगर इसी में तुमसे बोल दे लंबवत है, यहां तक काम सेम होगा, बाकी फिर हमको फार्मूला क्या लगाएंगे, A one A two B one B two C one upon C one C two equal to zero होना चाहिए। अगर वो जीरो आ रहा है तो ठीक है, नहीं आ रहा है तो लंबवत नहीं है। अगर ये बराबर आ रहा है तो समांतर है, नहीं तो नहीं है। यहाँ पे तो दर्शाना था, मतलब कि समांतर तो थी, बस हमें ये दर्शा के दिखाना चाहिए था, बस तो ऐसे दिखाना है। दो बिंदु कोई भी दिया गया हो तो आप इनके दिक अनुपात आराम से ऐसे ऐसे लिख सकते हो। ये पीछे भी हमने डिस्कस किया था भाई, कहाँ किया था बताया होगा जरूर, दो बिंदुओं को मिलाने वाली जब रेखा का पढ़ाया था आपको समीकरण, भाई कहां पढ़ा दिया, ये ये नहीं, ये नहीं, ये ये दो बिंदुओं को मिलाने वाली रेखा पढ़ाई थी, तो इसके दिक अनुपात लिखे थे, ये पी क्यू, सदिश भी लिख सकते हो, अगर सदिश लिख सकते हो तो उसका दिक अनुपात भी लिख सकते हो, ठीक है। वही चीज मैंने यहाँ पे डिस्कस करी। एक क्वेश्चन ये हो गया, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में। दो क्वेश्चन ऐसे दिए गए, समांतर का मैंने करा दिया, लंबवत का भी कर सकते हो सेम फॉर्मेट से। अंतिम क्वेश्चन ये बचता है, ये क्वेश्चन और कर लेते हैं, प्यारा क्वेश्चन है, ध्यान से सुनना सभी लोग, एक ही बार में क्लियर हो जाएगा, बस ध्यान से सुनना। कह रहा है बिंदु एक दो माइनस चार से जाने वाली, किसी बिंदु से जाने वाली, वो बिंदु कौन सा होता था, बिंदु ए होता था, जिस बिंदु से जा रही होती थी रेखा। उसके आगे इसने लिखा है कि दोनों रेखाओं, इस रेखा और इस रेखा पर लंब रेखा का सदिश समीकरण तुम यहां से निकालो। दो रेखाओं के समीकरण दिए गए हैं कार्तीय रूप में। कह रहा है इन दोनों रेखाओं के लंब, तो किन्हीं दो रेखाओं के अगर तुम्हें लंब रेखा निकालनी है, लंब दिया नहीं गया, ये नहीं कंडीशन दी गई कि परस्पर ये लंब है या हम ये कंडीशन लगा लें जो ये आपको दिख रहा हो, नहीं, ये कह रहा है कि इन दोनों रेखाओं पर लंब रेखा, मतलब इन दोनों रेखाएं, कोई दो रेखाएं हैं, मान लो एक ऐसी रेखा है, एक ऐसी रेखा है, ठीक, ऐसे हमने मान लिया, इन दोनों रेखाओं की हमें लंब रेखा चाहिए। तो आपको पता होगा कि अगर किन्हीं दो रेखाओं के तुम्हें लंब सदिश चाहिए होता था या दो सदिश तुम्हारे पास होते थे, वेक्टर की बात आ गई यहां पर, ये तुम्हारे पास ए वेक्टर है मान लो, ये तुम्हारे पास बी वेक्टर है, इन दोनों वेक्टर के तुम्हें लंब अगर कोई वेक्टर चाहिए तो हमेशा हम क्रॉस प्रोडक्ट करते थे। अगर ए क्रॉस बी की हम बात करें, इसमें A cross B, A cross B हमारे पास क्या होता है सर, ए क्रॉस बी की जो दिशा होती है वो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत होती है। यही तो हमने बताया था सदिश में, जब सदिश गुणन किया था कि ए वेक्टर और बी वेक्टर का जो क्रॉस से जो वेक्टर आएगा उसकी जो दिशा होती है वो ए वेक्टर और बी वेक्टर दोनों के लंबवत होती है। तो इनसे अगर हम दोनों से क्या करें, इनसे हम दोनों के वेक्टर्स निकाल लें जो इनके समांतर हमारे पास वेक्टर है, जैसे ये बी वन वेक्टर यहां से मिल जाएगा, यहां से बी टू वेक्टर मिल जाएगा। तो B one cross B two के जो हमारे पास वेक्टर आएगा, जब B one cross B two करेंगे तो जो हमें वेक्टर प्राप्त होगा, जो सदिश प्राप्त होगा, वो दोनों के लंबवत होगा। और वो वेक्टर जैसे ही तुम्हें मिल जाएगा, तुम्हें पता है कि किसी एक बिंदु से जाने वाली और किसी वेक्टर के समांतर रेखा का समीकरण जो होता है वो आर वेक्टर इक्वल टू हम लिखते हैं A vector plus lambda B vector. यही तो सदिश रूप होता है। ए वेक्टर तुम्हें कहां से मिलेगा, इस बिंदु से, क्योंकि इस बिंदु से जा रहा है। बी वेक्टर कहां से मिलेगा, इन दोनों वेक्टर्स से, इन दोनों के जब हम क्या ले लेंगे, जो समांतर वेक्टर्स हैं, ये वेक्टर ये वेक्टर, उसका क्रॉस करके जो वेक्टर मिलेगा वो यहां पर रख दिया जाएगा। बस यही काम करना है। क्या करना है, मैं एक बार फिर से रिपीट करता हूं, ध्यान से सुनना। आपके पास दो रेखाएं दी गई हैं, पहली रेखा दी गई है, X माइनस आठ बटे तीन, वाई प्लस उन्नीस बटे माइनस सोलह, जेड माइनस दस बटे सात, ये हमारे पास दी गई है। ठीक, अब ये अगर तुम्हारे पास दी गई है रेखा तो इस रेखा से तुम बी वेक्टर आराम से लिख लेंगे, बी वन वेक्टर हम आराम से लिख लेंगे, बी वन वेक्टर कोई दिक्कत तो नहीं। बी वन वेक्टर कैसे लिखेंगे, ये हमारे पास हो जाएगा थ्री आई कैप माइनस सोलह जे कैप प्लस का सात के कैप। बी टू वेक्टर कैसे लिखोगे, बी टू वेक्टर आप आराम से लिख लोगे, जो दूसरी रेखा दी गई है, दूसरी रेखा पहले लिख लेते हैं, ये तो पहली रेखा दी गई थी, ऐसे हमें दूसरी रेखा दी गई है, एक्स माइनस पंद्रह बटे तीन, वाई माइनस उनतीस बटे आठ, जेड माइनस पांच बटे माइनस पांच। यहां से क्या करोगे, बी टू वेक्टर लिख लोगे, ये हमारे पास, क्योंकि देखो व्यापक रूप में एक्स वाई जेड के गुणांक वन है तो डायरेक्ट लिख सकते हैं थ्री आई कैप आठ जे कैप माइनस का पांच के कैप। अब ये जो बी वन और बी टू आए हैं, अब इनके हमें लंब सदिश चाहिए, यही तो कह रहा था, पर लंब, इन दोनों रेखाओं पर लंब, तो दोनों रेखाओं पर लंब अगर कोई रेखा चाहिए तो इनके दोनों हम अगर वेक्टर्स निकाल लें, इनके दोनों के हम क्या निकाल लें, समांतर सदिश निकाल लें, इस रेखा के समांतर सदिश ये, इस रेखा के समांतर सदिश ये, तो इन दोनों सदिशों के जो लंबवत सदिश होगा वही सदिश जो होगा वही इन दोनों रेखाओं के समान लंबवत भी होगा, सीधी सी बात यही है। तो वही काम हम यहां से करते हैं, B one cross B two निकाल लो, बस यही मेन कंसेप्ट छुटा था कि यहां से तुम्हें B one cross B two क्यों निकालना है, ये बात तुम्हें पता होना चाहिए। क्यों हम ये B one cross B two निकाल रहे हैं, क्योंकि लंबवत सदिश तभी मिलता है जब दोनों का हम क्रॉस प्रोडक्ट कहते हैं, बस सीधी बात है। ठीक है, अब यहां पे रख लो वैल्यू हमारे पास बी वन की थ्री माइनस सोलह सात, यहां पर थ्री आठ और माइनस पांच, तो ये हमारे पास आ गया B one cross B two. I cap ऐसे ही रखा, जे कैप सोलह पच्चीस हो जाएगा अस्सी, आठ सत्ते छप्पन माइनस फिफ्टी सिक्स माइनस का जे, ये हमारे पास जे जब आया माइनस का तो ये इधर हो गया पांच या पंद्रह माइनस का, माइनस सात त्रिक इक्कीस हो गया, प्लस का के कैप, के कैप जब होगा ये बंद ये बंद, तो आठ त्रिक चौबीस और सोलह तिया अड़तालीस माइनस का अड़तालीस। ठीक, यहाँ से B one cross B two जो हमारे पास आ गया वो हमारे पास क्या आ गया, सोलह अस्सी हमारे पास चला गया तो छप्पन और चार साठ हो गए, चौबीस बचा, मतलब कि चौबीस आई कैप, और ये हमारे पास हो गया इक्कीस और पंद्रह छत्तीस हो गया ना, इक्कीस और पाँच छब्बीस, हाँ छत्तीस, तो प्लस का छत्तीस जे कैप बचा, और चौबीस दूना अड़तालीस होता है तो माइनस का चौबीस के कैप बचा। ये हमारे पास आ गया B one cross B two.
ठीक, और जो ये B one cross B two आया है ना, इसको कोई एक वेक्टर मान लेते हैं, इसको बी वेक्टर ही सीधा मान लेते हैं, क्यों हम B one cross B two लिखेंगे, यहाँ पे लिख लो बी वेक्टर बराबर, ये हमने क्या किया है, माना है। ठीक, यहाँ पर भी ये इसको हमने केवल एक वेक्टर मान लिया कि ये बी वेक्टर के बराबर है। ठीक, अब ए वेक्टर तुम्हें कहाँ मिलेगा, तुम्हें बिंदु ए पता है, बिंदु ए कहाँ दिया गया क्वेश्चन में कि इस बिंदु से जाती है, कहाँ है बिंदु ये one comma two comma minus four, क्योंकि ए वेक्टर चाहिए और बी वेक्टर चाहिए। अब यहां से तुम ए वेक्टर आराम से लिख सकते हो, इसका स्थिति सदिश क्या हो जाएगा, आई टू जे और माइनस का फोर, ये हमारे पास आ गया ए वेक्टर। तुम्हारे पास ए वेक्टर है, तुम्हारे पास बी वेक्टर है, बस सीधा सदिश रूप में वैल्यू रख दो, आंसर आ जाएगा। सदिश रूप हमारे पास क्या होता है, अब यहां पर लिखते हैं सदिश समीकरण। इससे प्यारा क्वेश्चन कोई भी एक्सरसाइज में नहीं है, ना एग्जाम्पल में दिया गया, ना एक्सरसाइज में, ना 11.1 में, ना 2 में, जितना प्यारा क्वेश्चन ये दिया गया है। सदिश समीकरण क्या होगा, सदिश समीकरण हमारे पास हो जाएगा यहां से <coughs> ए आर वेक्टर बराबर A vector plus lambda B vector, सभी की वैल्यू रख दो, आर वेक्टर तो ऐसा ही रहेगा, सदिश रूप चाहिए तो इसी रूप में रख देते हैं। ए वेक्टर हमारे पास हो गया I cap two J cap plus का माइनस का four K cap plus lambda B vector हमने निकाला है चौबीस छत्तीस माइनस चौबीस, चौबीस आई कैप प्लस छत्तीस जे कैप माइनस का चौबीस के कैप। ठीक, ये हमारे पास आ गया, बस यही है आंसर। एक काम और यहां पर कर सकते हो सिंपल, अगर देखो क्या कर सकते हो, यही आंसर है वैसे। यहां से देखो तो चौबीस कॉमन आ रहा है कि बारह, बारह कॉमन आ जाएगा, बारह दूना चौबीस, बारह तीन छत्तीस, बारह दूना चौबीस, क्योंकि ऐसा है ना, ये तो कांस्टेंट है, लैम्डा एक रियल लैम्डा क्या होता है, बिलोंग्स टू आर होता है, मतलब कि कोई भी वास्तविक संख्या होती है, जो कॉमन आ रहा है उसको निकालो और इसको एक नया नियतांक दे देते हैं, जैसा कि आप लोग करते भी रहे हो खूब सारा। तो इसकी जगह सिंपल लैम्डा डैश लिख लो या पूरा लैम्डा डैश लिख लो, चाहे लैम्डा लिख लो, कोई दिक्कत नहीं है। हमने इसकी जगह लैम्डा लिख दिया, अच्छा लगेगा, थोड़ा लगेगा कि आपको आता है इसलिए आपने ऐसा किया, बाकी और कोई बात नहीं करोगे तो ऐसा नहीं है कि मार्क्स काट देगा, काटेगा तो नहीं, यहीं पे छोड़ देते तो भी नहीं काटता, लेकिन जो हमें दिख रहा है कि ये कॉमन आ सकता है तो हम बेस्ट मेथड में करते हैं ना, ये सब चीज़ें तो हमें पता है ना कि गणित में क्या कैसे चलनी है, तो होशियार बच्चे हम लोग, तो इस प्रकार से क्वेश्चन सॉल्व हो जाएगा। क्लियर है सभी को, यहाँ तक सबको समझ में आ गया। इस क्वेश्चन में इस वजह से हमने B one cross B two निकाला है, एक बार फिर से बता देते हैं, क्योंकि इन दोनों रेखाओं पर लंब रेखा का समीकरण चाहिए था, तो इसके समांतर सदिश और इसके समांतर सदिश, दोनों के दोनों रेखाओं के समांतर सदिश से हमने क्या किया, ये बी वन बी टू आया। इनके जो हम लंबवत सदिश चाहिए, दोनों सदिशों के लंबवत सदिश के लिए हमें क्रॉस प्रोडक्ट चाहिए होता है, उससे हमें वो सदिश मिल जाएगा, वो सदिश मिल जाएगा तो उसके साथ तुम्हें सदिश रूप में ही निकालना है, रेखा तो उस रूप में तो निकालना नहीं है कि कार्तीय रूप में निकालना। जब वो तुम्हें सदिश मिल जाएगा तुम्हें वो बिंदु मिल जाएगा जिस बिंदु से जाती है, तो रेखा का समीकरण तुम्हें पता है, सिंपल सही है, हमारे पास रेखा का समीकरण है, ठीक है ना।
ठीक है, कोई नहीं, इसे रहने दो। यहां तक बात क्लियर सभी को, कोई डाउट तो नहीं? बस इतना ही था आज हमारे पास थ्री डी के वन शॉट में। मैंने सारे क्वेश्चन भाई करा दिए आप लोगों को, कुछ नहीं छोड़ा। थ्री डी के वन शॉट में मैंने कुछ भी नहीं छोड़ा, सब कुछ आपको कंप्लीट करा दिया है, ऐसा कुछ भी नहीं बचा है जो मैंने आपको नहीं कराया है। सारे टाइप के क्वेश्चंस करा दिए हैं, सारे कॉन्सेप्ट कवर करा दिए हैं। ncert ने इतना ही दे रखा है और इसी से पेपर फंस जाएगा, ये गारंटी है। बस इतने क्वेश्चन टाइप के क्वेश्चन तुम्हें आते हैं। देखो वैल्यू सेम नहीं होगी वहां, वो बात पक्की है, हो सकता है सेम भी आ जाए, लेकिन जो क्वेश्चन ये कराए हैं, ये क्वेश्चन तुम प्रॉपर प्रैक्टिस कर लो, पूरा रिवीजन कर लो एक बार, ये सारे क्वेश्चन तुम लगा लो खुद से, तुम्हारा क्वेश्चन कोई भी गलत नहीं होगा। ये एग्जाम के बाद तुम आओगे तो खुद बताओगे, ठीक है। तो मन से एक बार इस वन शॉट को पूरा प्रॉपर कंप्लीट करना और मुझे कमेंट करके जरूर बताया करो कि कैसा लगा आपको वन शॉट। काफी लोग कमेंट नहीं भी करते हैं, लेकिन देख भाई कमेंट देखते हो सारे लोग तो जरूर बताया करो, जैसा भी लगाओ जरूर लिखा करो, फ्रीली लिखा करो कि कैसा लगा आपको वन शॉट। अगला वन शॉट जो आएगा, दो ही चैप्टर बचे अपने पास, प्रायिकता और रैखिक प्रोग्रामन। रैखिक प्रोग्रामन भी खत्म कर लेते हैं, फिर प्रायिकता का लास्ट में देख लेंगे, वो थोड़ा लंबा होने वाला हो जाएगा, थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा, क्योंकि इसमें काफी चीजें बताने को है। रैखिक प्रोग्रामन में कुछ चीजें हैं और उससे एक क्वेश्चन आनी है, फिक्स क्वेश्चन है, चार लॉन्ग क्वेश्चन आएगा एक, चार या पांच नंबर में जो भी बनता होगा, जिसके बोर्ड में जितना बड़ा क्वेश्चन आता होगा, एक क्वेश्चन आएगा ही अधिक क्रम या न्यूनतम क्रम वाले का, तो वो एक क्वेश्चन आना ही है उन्हीं दो टॉपिक्स में से, तो उन दोनों टॉपिक्स को एक वन शॉट में उसको कंप्लीट कर लेते हैं। दो तीन चार क्वेश्चन डिफरेंट डिफरेंट जो बन सकते हैं उनकी प्रैक्टिस करके उस चैप्टर को भी खत्म कर लेते हैं। फिर प्रायिकता लास्ट में हम लोग देख लेंगे। टाइम अपने पास पर्याप्त है, दो ही चैप्टर बचे हैं, तो मन से ये सारे वन शॉट जो पिछले रह गए उनको कंप्लीट करो। इस वन शॉट को तभी देखना जब तुम वेक्टर का वन शॉट देख लेना, वेक्टर का वन शॉट कंप्लीट करके इसको देखना तो पक्का अच्छे से समझ में आएगा, ठीक है। और वेक्टर के ऐसे देखोगे तो थोड़ा कम रिलेट कर पाओगे, ज्यादा रिलेट कर पाओगे, क्योंकि वेक्टर का बहुत सारा यहाँ पर यूज होने वाला। तो दो ही चैप्टर बाकी है, मन से इसको कंप्लीट कर लो। मिलेंगे अगले वन शॉट के लिए, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।